नमो Buddha आय। ये सुंदर सूत्र उपदेश का नाम है Sigalowada Sutta. ये सूत्र उपदेश दीघ निकाय तीसरी भाग में आ जाता है। एक सिंगाल नाम का जवान लड़का को तथागत भगवान Buddha ये सूत्र उपदेश दिया गया है। उस समय भगवान Buddha राजगीर में वेलुवन आश्रम में विराजमान थे। राजगीर में सिंगाल नाम का एक लड़का था। ये लड़का सुबह सुबह उठकर पानी नहाकर भीगे हुए बालों के साथ, भीगे हुए वस्त्र के साथ सबसे पहले पूर्व दिशा को नमन करता है, फिर दक्षिण दिशा को, फिर पश्चिम दिशा को, फिर उत्तर दिशा को, फिर ऊपर को, फिर नीचे को। ये छह दिशा को हर रोज ये सिंगालोवाद लड़का नमन करते हैं। उसी दिन सुबह भगवान Buddha वेलुवन आश्रम से राजगीर शहर में पिंडपात के लिए गए थे। उस समय उन्होंने देखा अपना घर से निकलकर पानी नहाकर भीगे हुए वस्त्र, शरीर, बालों के साथ दिशा दिशा को नमन कर रहा है एक लड़का। भगवान Buddha ये सिंगालोवाद सिंगाल लड़का के पास आकर के पूछा, गृहपति पुत्र, इतना सुबह सुबह में भीगे हुए बाल, भीगे हुए वस्त्र, भीगे हुए शरीर के साथ किन को नमन करते हैं आप? वो बताया, तथागत, मेरे पिताजी मर जाते समय मुझसे एक मानत किया है, बेटा तुम हर एक दिशा को नमन करो, ये हमारे परंपरा की संस्कार है। तो मेरे पिताजी मरते समय जो मुझसे मांग लिया है, उनके लिए गौरव करने के कारण हम ये रोज कर रहे हैं। सुबह सुबह उठकर नहाकर भीगे हुए वस्त्र, भीगे हुए बाल, भीगे हुए कपड़ा, शरीर के साथ हर एक दिशा को हम नमन करते हैं।
तथागत ने बताया, गृहपति पुत्र, Buddha शासन में तो छह दिशा की नमन उस प्रकार की नहीं होता है, अलग है। तो वो सिंगाल बताया, हे तथागत, हे महामुनि, हे सर्वज्ञानी, कृपा करके बताइए मुझे, Buddha शासन में छह दिशा का नमन किस प्रकार की होती है? भगवान Buddha ये सूत्र उपदेश उसी समय सिंगाल गृहपति पुत्र को बता दिए। ऐसे हैं तो गृहपति पुत्र सुनिए, आर्य श्रावक को चार प्रकार की कर्म क्लेश नष्ट होना चाहिए। आर्य श्रावक कौन है? जो भगवान Buddha की शरण में गए हैं, भगवान Buddha की रास्ता अपनाए हैं, आर्य रास्ता पे राग द्वेष मोह इत्यादि गंदगी को मिटाने के लिए कोशिश करते हैं, वही आर्य श्रावक हैं। तथा चतुहि ठाने ही पाप कम्मन न करोति, चार जगह का पाप नहीं करेगा तो। तथा खुद बहुत प्रयास करके मेहनत करके कमाए हुए वस्तु नष्ट होने वाले छह कारण है, वो छह कारण संगत नहीं करेगा तो। अब कितना हो गया? चौदह हो गया। कैसे? चार कर्म क्लेश नहीं होना चाहिए, इसके बाद चार जगह का पाप नहीं करना चाहिए, और च कारण होता है अपना धन संपत्ति नष्ट होने वाली, वो च कारण भी हटना चाहिए, खत्म होना चाहिए। तथा अपना जीवन को बर्बाद होने वाले, बेकार करने वाले च दिशा बंद हो गया तो उभय लोक विजयाय पटिपन्नो होती, वो दोनों लोक को जीत कर खुशी से रहने का कार्य में आ गया है। दोनों लोक क्या है? इस जन्म और अगले जन्म। वो इसी जीवन में भी खुशी से रहता है, अगले जन्म में भी खुशी से जीवन बिताते हैं। वो मरने के बाद स्वर्ग में जन्म लेते हैं। यहाँ पे सारे कितना कारण है? बीस कारण है। पहला क्या बताए थे?
चार प्रकार की कर्म क्लेश नष्ट होना चाहिए। चार जगह का पाप नहीं करना चाहिए। इसको बाद अपना धन संपत्ति नष्ट होने वाले च कारण है, वो च कारण को संगत नहीं करना चाहिए। इसके बाद अपना जीवन को बर्बाद करने वाले च दिशा बंद करना चाहिए। ये बीस कारण के बारे में भगवान Buddha बहुत सुंदर उपदेश इसमें दिया है। इसके बाद ये गृहपति पुत्र को तथागत भगवान Buddha बताते हैं, जो गंदा हो गया है वैसा चार कर्म क्लेश नष्ट हो गया मतलब क्या है वो बताए। उन्होंने बताया गृहपति पुत्र, प्राणियों को हत्या करना मतलब एक गंदगी कर्म है, पाप कर्म है। तथा ही प्राणियों को हत्या करना क्लेश कर्म है, यानी कि जीवन गंध कर देता है। तथा चोरी करना एक पाप कर्म है, गंदगी कर्म है। व्यभिचार करना गंदगी कर्म है, पाप कर्म है। तथा झूठ बोलना भी गंदगी कर्म है, पाप कर्म है। अगर ऐसे हैं तो जो कोई किसी को भी, कोई मानव को, प्राणियों को, जीवों को हत्या करेगा तो उनका क्रिया गंदा है, अपवित्र है, पवित्र नहीं है। अगर जो कोई चोरी करेगा तो उनका भी क्रिया अपवित्र है। जो कोई व्यभिचार करेंगे तो उन लोगों के वो काम भी अपवित्र है, गंदगी है। जो कोई झूठ बोलेंगे तो, असत्य हमेशा बोलेंगे तो उनका क्रिया भी गंदगी है, अपवित्र है। लेकिन आर्य श्रावक यानी कि तथागत भगवान Buddha के शिष्य लोग ये चार चार कारण को मिटा के जीवन बिताते हैं। कैसे? वो जानते हैं प्राणी को हत्या करना एक अपवित्र काम है, इसीलिए वो प्राणियों को हत्या करना छोड़ देते हैं। तथा वो जानते हैं, आर्य श्रावक जानते हैं, चोरी करने से अपना जीवन अपवित्र होता है, गंदगी उत्पन्न होता है, इसलिए वो नहीं करता है। व्यभिचार करने से अपना जीवन बर्बाद होता है, गंदगी होता है, अपवित्र होता है, इसलिए वो व्यभिचार नहीं करता है। तथा झूठ बोलने से भी अपना जीवन अपवित्र होता है, गंदा होता है, बर्बाद होता है, पवित्र नहीं होता, इसलिए वो झूठ नहीं बोलता है। आर्य श्रावक हमेशा सत्य ही बोलते हैं। इसके बाद भगवान Buddha ने ये सुंदर गाथा बताया। पानाति पातං අදින්නා දානං මුසාවාදෝ ච උච්චති පරදාර ගමනං චේව නප්පසංසන්ති පණ්ඩිතා। प्रज्ञावान, ज्ञानी, बुद्धिमान लोग प्राणियों को हत्या करना, चोरी करना, व्यभिचार करना, ये कुछ भी कभी भी प्रशंसा नहीं करते हैं। ज्ञानी लोग ये पापों को सहाय नहीं करते हैं, कभी भी अच्छा नहीं बोलते हैं। इसके बाद तथागत भगवान Buddha ये लड़का को चार जगह का, चार जगह के बारे में बताया है। चार जगह का पाप नहीं करने के बारे में वो विस्तार कर दिया है। चार जगह में पाप नहीं करता है मतलब चार जगह मतलब क्या है? छंद, द्वेष, मोह, भय। छंद से वो अगतिगामी होता है। इसका मतलब छंद मतलब इच्छा, प्रसन्नता। पसंद के कारण वो गलत रास्ता अपनाता है। सोचिए वो किसी को बहुत पसंद करता है, वो किसी को प्यार करता है या तो फिर किसी पर बहुत प्रसन्नता है। वो आदमी अगर जो कुछ कहेगा तो, कुछ भी गलत काम करेगा तो वो सारे काम सही जैसा मानता है। क्यों? उस पे प्यार करते हैं। अगर कोई पॉलिटिक्स नेताजी कुछ भी कहेगा तो, कुछ भी गाली देंगे तो उनके पार्टी के लोग कहता है बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, सही कहा उन्होंने। और कोई हीरो या हीरोइन एक्ट्रेस लोग कुछ कहेगा तो, कुछ बोलेगा तो, गलत काम करेगा तो वो सब कुछ अच्छा माना जाता है उनके सारे पसंद करने वाले लोग, ऑडियंस। इसीलिए भगवान Buddha ने बताया, जो आर्य श्रावक नहीं है, यानी कि भगवान Buddha के रास्ता पे नहीं जाते हैं, वे लोग छंद से, इच्छा से अपना जीवन गलत रास्ता पे चला देते हैं। इच्छा के कारण बहुत पाप करना पड़ता है। पसंद हो गया तो किसी के ऊपर, अगर वो सही हो सकता है या तो फिर गलत हो सकता है, वो जो कुछ कहता है, जो कुछ करता है, वो सब कुछ ये मानता है, सही जैसा मानता है, सारे चीज पर अनुमति देता है। लेकिन तथागत भगवान Buddha की शिष्य आर्य श्रावक लोग कभी ऐसा नहीं करते हैं। छंद से वो अंतगामी नहीं होता है। दूसरा है द्वेष से अगतिगामी होता है। द्वेष से अगतिगामी होना मतलब तथागत भगवान Buddha ने बताया, कुद्धो अत्तं न जानाति, कुद्धो धम्मं न पස්සති, අන්ධන්තමං තදා හෝති, යං කෝදෝ සහතේ නරං। जो कोई व्यक्ति को अगर गुस्सा आ गया तो, क्रोध उत्पन्न हो गया तो, द्वेष मन में उत्पन्न हो गया तो साधारण समझ नहीं सकता है। उसको सही क्या है, गलत क्या है, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कुछ भी समझ में नहीं आता है।
किसी का मन में अगर द्वेष उत्पन्न हो गया तो, गुस्सा आया तो सब कुछ उल्टा नजर आता है। वो है द्वेष से अगतिगामी होना। आप देखिए, भगवान Buddha के समय में भी बहुत सारे लोग द्वेष से अगतिगामी हो गया। वर्तमान में तो कह नहीं सकता, हर जगह के लोग द्वेष से ही अगतिगामी हो गए हैं। समाज के रहने वाले लोग वर्तमान में जानवर जैसा, कुत्ता बिल्ली इत्यादि जानवर भी तुरंत कुछ गलती हो गया तो गुस्सा करते हैं, लड़ने जाते हैं, मारते हैं, काटते हैं। वैसे ही है इंसान भी वर्तमान के समाज में तुरंत लड़ने जाते हैं, अपना गुस्सा को पालन नहीं कर पाते हैं। ऐसा हो गया तो जानवर और मानव का फर्क क्या है? कोई फर्क दिखता नहीं है। इसीलिए समझना चाहिए, सभी लोगों को बहुत ही बहुत ज़रूरी है तथागत भगवान Buddha की पवित्र ज्ञान। उनकी ज्ञान से ही किसी को पवित्र हो सकता है, और कोई रास्ता नहीं। देखिए, हमारे एक मेन भंते जी थे, उनका नाम अरहंत महामोग्गल्लान है। उनका जीवन का अंतिम समय बहुत सारे दिक्कत आ गया है। गुंडे लोग आकर के उनको पूरा मारने पीटने लगे। अरहत्व प्राप्त करने के बाद भी अरहंत मोग्गलान भंते जी को गुफा के पास पकड़कर पूरा हड्डियां तोड़ दिए। ऐसे पाप का फल मिल गया, दुख मिलने का कारण है। बहुत पहले एक जन्म में ये भंते जी अपना पत्नी का बात को सुनकर अपना माँ को मार दिया। अपना पत्नी का बात सुनकर द्वेष से अगतिगामी हो गया, मन में गुस्सा आ गया। गुस्सा आने के बाद सही क्या है गलत क्या है कुछ भी पता नहीं चलता है। उस समय देखिए, अरहंत मोग्गलान भंते जी को मारने के लिए दूसरे धर्म के लोग गुंडे लोगों को घुस दिया है।
क्यों? ये अरहंत मोग्गलान बनते जी सब कुछ करते हैं। देवताओं के पास जाकर के देवताओं की कहानियां सुनकर आकर के मानव को बताते हैं। प्रेतों का कहानी सुनकर, प्रेतों से मिलकर बात करके मानव को आके बताते हैं। पुण्य करने के लिए, कुशल करने के लिए, दान देने के लिए एवं तथागत भगवान Buddha के रास्ते पे जाने के लिए बहुत मदद करते हैं। इसीलिए अरहंत मोग्गलान भंते जी के चलते बहुत सारे लोग तथागत भगवान Buddha की शिष्य बन गए थे। अरहंत मोग्गलान भंते जी के चलते बहुत लोग पाप की रास्ता त्याग किए हैं, निर्वाण की रास्ता पे आए थे। इसलिए दूसरे धर्म के लोगों को ये बर्दाश्त नहीं हुआ, वे लोग द्वेष से अगतिगामी हो गया। उस समय अरहंत मोग्गलान भंते जी कालशिला पर्वत में एक गुफा था, पत्थर की कुटिया, उस कुटिया में थे। एक दिन गुंडे लोग आकर के पूरा कुटिया को घेर लिए। अरहंत मोग्गलान भंते जी अपना रिद्धि बल से जमीन के अंदर से भाग गए। गुंडे लोग दरवाजा को तोड़कर अंदर आने के बाद कोई नहीं है। और एक दिन भी गुंडे लोग आ गया। दूसरे दिन भी गुफा का एक छेद था, उसी छेद से उन्होंने भाग गया। तीसरे दिन भी मोग्गलान भंते जी ध्यान करते समय गुंडे लोग आया। आने के बाद अरहंत मोग्गलान भंते जी अपना दिव्य चक्षु से देख लिया, अब मेरा उम्र खत्म है, आज मेरा आखिरी दिन है, अब से मुझे जीने का भाग्य नहीं है, उम्र खत्म है। पुराने किए हुए पाप का कर्म के अनुसार आज मुझे इसी प्रकार ही मरना पड़ता है, क्योंकि उन्होंने एक जन्म में अपना माँ को मार दिया, अपना पत्नी का चुगली सुनकर द्वेष से अगतिगामी होकर मम्मी को मार दिया पत्थर से। उसी पाप का फल अब तक खत्म नहीं हुआ। इसलिए उसी दिन अरहंत मोग्गलान भंते जी कुटिया से नहीं भाग गया, चुपचाप बैठ गए। गुंडे लोग आकर के पकड़ लिया, पकड़ के पूरा मारने लगा। उस समय अरहत मोग्गलान भन्ते जी एक दृढ़ संकल्प लिया, हम तथागत भगवान Buddha की दर्शन होने तक नहीं मरेंगे। गुंडे लोग पूरा मार के मार के हड्डी तोड़ दिया, एक बोड़ा में डालकर पूरा मार दिया, पूरा शरीर चुरा दिया। ऐसे सब खत्म करने के बाद उन लोग भाग गया। अरहत मोग्गलान भन्ते जी फिर बैग से बाहर आ गया, तथागत भगवान Buddha के पास आया, क्योंकि वो अरहंत मोग्गलान भन्ते जी पास रिद्धिपाद बल था, इसलिए उनको अपना शरीर प्रकृति कर सकता था। तो तथागत भगवान Buddha के पास जाके बताया। बताने के बाद भगवान Buddha बताया, पुण्यवान पुत्र, कुछ धर्म उपदेश दे करके परिनिर्वाण हो जाइए, मृत्यु हो जाइए। अरहंत मोग्गल्लान भन्ते जी आसमान में गए, जाकर के रिद्धि दिखाए, प्रातिहार्य दिखाए, सारे लोगों को प्रवचन दे करके आसमान से ही उनका परिनिर्वाण हो गया, मृत्यु हो गया। देखिए, द्वेष से अगतिगामी होने के कारण बहुत ही खतरनाक है, आपको भी, हमको भी, सबको। अरहंत मोग्गलान भन्ते जी को भी ऐसा दुख मिला द्वेष से अगतिगामी होने के कारण। वो गुंडे लोग ऐसे क्यों किया? उन लोग भी द्वेष से, क्रोध से अगतिगामी हो गया तथा मोह से भी अगतिगामी हो गया। देखिए, अभी वो गुंडे लोगों को जन्म जन्म में इसका फल मिल जाता है, इस जन्म से लेकर के। वो गुंडे लोग, दूसरे धर्म के लोग, ये करने वाले पाप का, पाप कर्म का फल के बारे में कुछ मालूम नहीं था, इसीलिए वे लोग घूस दिया है, पैसा दिया है मारने के लिए, बहुत बड़ा पाप किया। उसी पाप खत्म करने के बाद उन लोग मिल करके बहुत खुशी हो गए, सोचने लगे अब हमारे सारे प्रॉब्लम खत्म, अब कोई है ही नहीं इसी धर्म को फैलाने वाले, अब ठीक है, अभी शांति से हम लोगों को खाओ पी के रह सकता है। ये गुंडे लोग एक दिन गए थे एक दारू दुकान में दारू पीने के लिए।
जाने के बाद इन लोग तो गुंडे लोग हैं, दारू पी पीने पीने के बाद कभी कभी लड़ाई होता है। उसी दिन भी उन लोगों का आपस में लड़ाई हो गया। लड़ाई हो गया द्वेष से। द्वेष मन में गुस्सा आने के बाद सही क्या है, गलत क्या है, कहाँ रहता है, क्या करना है, कुछ भी पता नहीं चलता है। एक चोर ने बताया, देखो आराहंत मोग्गलान बंते जी को मार दिया, वैसा तुमको भी मार देंगे। उसी प्रकार उन लोगों का मुंह से सब कुछ निकल गया। राजगीर का सिपाही लोग ये सब कुछ जान गए, राजा को जाकर के बताया। उस समय बहुत ही बहुत बलवान एक राजा राज्य किए थे राजगीर में, अजासत राजा। अजासत राजा ने क्या किया, सभी लोगों को पकड़ लिया। पकड़कर सभी लोगों को दंड दिया है। दूसरा धर्म के लोग भी, जो कोई इसी मृत्यु के साथ ज्वाइंट हो गया है, सभी लोगों को पकड़कर दंड दिया गया है। अब देखिए, द्वेष से मानव को कितना दूर तक अंधेरे में ले जाते हैं। इसीलिए भगवान Buddha ने बताया, द्वेष से अगतिगामी होना, यानी कि द्वेष को, द्वेष मन में आने के बाद द्वेष गुस्सा के लिए जगह देना, क्रोध के लिए अपना मन में जगह देना पाप की काम है। वैसे ही है छंद, यानी कि इच्छा प्रसन्नता से भी लोग अगतिगामी होकर के पाप करते हैं। मोह भी एक अगतिगामी होने वाले और एक जगह है। मोह से अगतिगामी हो गया तो वो लोग पुण्य पाप के बारे में कोई विश्वास नहीं करता है। पुण्य का फल मिल जाता है, पाप का फल मिल जाता है, कर्म का फल मिल जाता है। माँ पिताजी इत्यादि विशेष लोग है, श्रमण ब्राह्मण लोग है, निर्वाण है, देवलोक है। पाप करेगा तो नरक में जाना पड़ता है, मगर ये कुछ भी विश्वास नहीं करता है, मिथ्या दृष्टि में रहते हैं। वो मोह से अगतिगामी होते हैं। मोह से अगतिगामी होने के बाद हमेशा वो सोचता है हम सही हैं, बाकी सब गलत है, मुझे ही सब सत्य सही ढंग से समझ में आता है। ऐसे सोच के बाकी लोगों को डांटते हैं।
बाकी लोगों को डांट डांट के रहते हैं, झूठ बोलते हुए लोग ऐसा करके। ये मोह से अगतिगामी होना है। भगवान Buddha के शिष्य लोग मोह से अगतिगामी हो नहीं सकता। क्यों? भगवान Buddha की रास्ता पे सही क्या है, गलत क्या है, सब कुछ अच्छी तरह दिखाई दिया है, दिखाए हैं। इसीलिए उनके श्रावक लोग, शिष्य लोग कभी मोह से भी अगतिगामी नहीं होते हैं। चौथा है भय से अगतिगामी होना। देखिए, दूसरे धर्म के लोग उस समय गुंडे लोगों लोगों को बोलकर अरहंत मोग्गलान बंते जी को क्यों मरवाए? उन लोग डर गया। हम लोगों को लाभ सत्कार कीर्ति प्रशंसा मिलता है, सम्मान सत्कार मिल, मिलता है, समाज का इज्जत मिलता है, ये सब कुछ जल्दी नष्ट हो जाएगा। क्योंकि ये तथागत भगवान Buddha की एक शिष्य सभी लोगों को आर्य सत्य बता रहे हैं, मन में पुण्य विचार उत्पन्न करवा रहे हैं, मिथ्या विश्वास को नष्ट कर रहा है। इसीलिए सभी लोग डर गए, अभी हमारे पास कोई नहीं आएगा। पहले हम लोगों को जगह मिला, हम लोगों को खोज के लाखों लोग हमारे पीछे पीछे आने लगा, लेकिन ये श्रमण गौतम आने के बाद सभी लोग आर्य सत्य के रास्ते पे जाने लगा। हम लोगों को देख भी नहीं सकता कोई, हम लोगों को आकर के कोई दर्शन भी नहीं करते हैं। उसी प्रकार वर्तमान में भी वैसे ही है। भय से अगतिगामी होने के बाद पॉलिटिक्स में भी मंत्री लोग मंत्री लोगों को मार देते हैं, नेताजी नेताजी लोगों को मारते हैं। क्यों? अगर वो जिंदा रह गया तो मेरे लिए प्रॉब्लम, डर जाते हैं। और कभी-कभी बच्चे लोग अपना माँ बाप को मार देते हैं, माँ बाप अपना बच्चों को मार देते हैं, भाई भाई लोगों को लड़ाई होता है। इसी प्रकार युद्ध लड़ाई हो जाता है भय से अगतिगामी होने के कारण, या छंद से अगतिगामी होने के कारण, या तो फिर क्रोध से अगतिगामी होने के कारण, या तो फिर मोह से अगतिगामी होने के कारण। हमेशा ये चार प्रकार से अगतिगामी हो गया तो हमेशा हमेशा पाप ही पाप मिलते रहेगा।
बहुत सारे लोग भगवान Buddha के समय में मोह से अगतिगामी हो गए थे। कोई कोई लोग, गुरु लोग सोचने लगा, गंगा नदी का सुर से लेकर के अंत तक जितना दान दो कोई मतलब नहीं है। गंगा नदी से सुर से गंगोत्री से लेकर के अंत तक हत्या करो, चोरी करो, कोई पाप नहीं मिलता है। उसी प्रकार लोग बोलते हैं ये पाप पुण्य है ही नहीं संसार में, सभी लोग मरने के बाद फिर जन्म नहीं लेते हैं। इसीलिए सभी लोग क्या करते हैं, ये सारे पाप, ये सारे गलत काम अगतिगामी होने के कारण ही होता है। भगवान Buddha की शरण में गए हुए लोग छंद, द्वेष, भय, मोह, ये चार कारण में कभी भी अगतिगामी नहीं होते हैं। उन्होंने बताया, चंदा दोसा भया मोहा यो धम्मं अतिवत्तति निहीयति तस्स यसो कालपक्खे च चंदिमा। जो कोई चंद, द्वेष, भय, मोह ये चार कारण में अगतिगामी हो गया तो छंद से, क्रोध से, मोह से, भय से अगतिगामी हो गया तो उन लोगों के पास जितना यश कीर्ति, कल्याण, इज्जत है वो सब नष्ट हो जाता है। जैसे कि अमावस्या के दिन चांद को दिखाई देता नहीं है, वैसे ही है उन लोगों का सारे चीज अंधेरा हो जाता है। चंदा दोसा भया मोहा यो धम्मं नाति वत्तति आपुरति तस्स यसो सुखपक्षे च चंदिमा।
पहले हम बताएं, छंद, द्वेष, भय, मोह चार कारण में जो लोग अगतिगामी होते हैं वो लोग धीरे धीरे अंधेरा में डूबते डूबते जाने वाले चांद जैसा कल्याण, कीर्ति, इज्जत से नष्ट हो जाते हैं। तथा दूसरी गाथा में बताए, जो कोई छंद, द्वेष, भय, मोह ये चार कारण से अगतिगामी नहीं होगा तो अंत में नहीं गया तो उन लोगों का कीर्ति यश फैल जाता है, जैसे कि रोज रोज बढ़ते बढ़ते जाने वाले चांद जैसा। देखिए, सिंगालक लड़का को भगवान Buddha बताया आठ कारण के बारे में। पहला क्या है? आर्य श्रावक चार प्रकार की कर्म क्लेश को नष्ट करता है। इसके बाद बताया चार जगह का पाप नहीं करता है। चार जगह के कर्म क्लेश का पहला क्या है? वो हत्या नहीं करता है, चोरी नहीं करता है और व्यभिचार नहीं करता है और झूठ नहीं बोलता है। वर्तमान की समाज ले लेंगे तो सबसे ज़्यादा हम लोगों को दिखाई देता है, लोग ये हर एक कारण में अगतिगामी होते रहता है। हत्या हर जगह फैल गया, अभी मानव को भी मारने का प्लानिंग बना रहे हैं। लोग सोचते हैं इसी धरती का मानव की संख्या ज़्यादा है। कभी-कभी हिरन, खरगोश इत्यादि जानवर बढ़ गया तो उन लोगों को मारने के लिए प्लानिंग बनाते हैं। वैसे ही वर्तमान में मानव भी जान, जानवर जैसा मानते हैं। मानव को कम करने के लिए कई प्रकार की प्लानिंग बनाते हैं। उसी प्रकार हत्या से आगे बढ़ गए लोग, सभी लोग चोरी से आगे बढ़ गए। हर जगह पे देश देश से लेकर के सभी लोग चोरी करना शुरू किए हैं। वर्तमान समाज में कौन सत्य बोलता है? हर जगह, हर जगह पे झूठ बोलते रहते हैं तथा हर जगह पे व्यभिचार करता है। व्यभिचार करने के लिए ही पर्यावरण तैयार कर देता है। लेकिन भगवान Buddha की शिष्य आर्य श्रावक लोग कभी भी ये कोई भी कारण से अगतिगामी नहीं होता है। ये चार कारण से मुक्त होता है। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया, भोगानं अपाय मुखं, अपना धन संपत्ति को नष्ट करने वाले चार दरवाजा है। उसी था चार दरवाजा से अपना सारे धन संपत्ति नष्ट हो जाता है। अपाय मुख, मुख मतलब मुंह, हम लोग खाने वाले मुंह, वैसा छह मुंह होता है अपना धन संपत्ति को नष्ट होने वाले। हम लोग देखेंगे वो छह क्या है। पहला है सुरा मेरे मज्जपमादट्ठनानुयोगो। नशा करने में लोग आसक्त होता है, नशे में, नशे में आसक्त हो गया तो भगवान Buddha ने बताया ये पहला कारण है अपना सारे धन संपत्ति को नष्ट होने वाले। वर्तमान में बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दूसरों से काम करवाने के लिए तथा दूसरों को संपत्ति लूटने के लिए, धन को लूटने के लिए हर जगह नशा फैला दिया है। सिगरेट, खैनी, बीड़ी, दारू, ताड़ी, इससे भी ज़्यादा खतरनाक ड्रग्स, हेरोइन इत्यादि बहुत खतरनाक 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 नशा पदार्थ हर जगह फैला दिए हैं। ऐसा फैलाने के कारण उन लोगों को धन मिल जाता है, लेकिन समाज में बहुत सारी तकलीफ हो जाता है। कभी-कभी अच्छा से धन कमाने वाले परिवार मिल जाता है, लेकिन क्या होता है, वो परिवार के रहने वाले माँ एवं पिताजी का अदूरदर्शी क्रिया के कारण, भविष्य अच्छा से नहीं देखने के कारण अपना परंपरा को नष्ट हो जाता है। वैसा एक परिवार भगवान Buddha के समय में था। उसी परिवार में सिर्फ एक बेटा था। ये बेटा को कोई दिक्कत नहीं है। मम्मी पापा ने बातचीत करने लगा, हमारे बेटा को सारी सुख संपत्ति है, कोई भी सुख संपत्ति का कमी नहीं है, इसीलिए अभी हम लोग बहुत मेहनत करके, दुख सहन करके धन कमाए, बहुत सारे धन हैं, इसलिए बेटा को पढ़ाने का कोई मतलब नहीं। बेटा को हम लोग सिखाएंगे डांसिंग, और हम लोग बेटा को अच्छा से खाते पीते रहने के लिए सिखाएंगे। क्या चीज़ का कमी है? उस समय शहर में जो कुछ अच्छा अच्छा चीज़ है सब कुछ ये मम्मी पापा ने बेटा को दिया। कभी अपना बेटा को सिखाया नहीं कि हम लोग कितना मेहनत से धन कमाए, कभी नहीं सिखाए। इसके बाद समय के अनुसार ये बेटा बड़ा जवान हो गया। मम्मी पापा ने बातचीत किया, हम लोग इस बेटा को इतना ही बड़ा खानदान के साथ शादी करवाएंगे। उन लोगों को मिल गया उतना ही बड़ा अमीर परिवार की एक लड़की, वो भी एकलौती है। उन लोगों के मम्मी पापा भी वैसे ही अपना बेटी को पढ़ाया नहीं, मेहनत करके कमाया हुआ धन को भोगने के लिए सिखाया, डांसिंग सिखाया, पार्टी मनाना सिखाया। इन दोनों को शादी करवाया। लड़का का तरफ से 80 करोड़ का धन संपत्ति, लड़की का तरफ से 80 करोड़ का धन संपत्ति, उससे अलावा घर द्वार, जमीन सब कुछ है। इसी ये दोनों शादी करवा के मम्मी पापा अपना बेटा को बताया, बेटे तुम अपना इज्जत को सुरक्षा करने के लिए राजा के पास जाकर कुछ नौकरी किया तो अच्छा है ना बेटा, इसलिए तुम जाओ कुछ काम करो। इसके बाद ये लड़का सेठ जी बन गया, कुछ छोटा काम करने लगा राजा के पास जाके। एक दिन रात पे जा रहे थे राजा के पास। जाते समय इन लोगों के बारे में नज़र लग गया गुंडे लोगों को। गुंडे लोग क्या करते, हमेशा शराबी लोग ही खाते पीते रहते हैं। इन लोग देखा ये लड़का लड़की दोनों अच्छा से खाते पीते पार्टी मनाते मनाते नाचते गाते रहते हैं। अगर इन लोगों के साथ हम लोग ज्वाइंट करेंगे तो हम लोगों को भी आराम से जी सकते हैं, खा पी के रह सकते हैं आराम से मरने तक। उसके लिए एक उपाय लगाया। उसी दिन ये लड़का रथ से जा रहे थे महल में, राज, अ, महाराज का महल में। जाते समय एक आदमी क्या किया, दारू लेकर के फ्राई किया हुआ मांस खाते खाते बोल रहे थे, वाह कितना अच्छा है, कितना स्वाद है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्ट। ये सेठ जी सुन लिया, रात को रोक दिया, पूछा हम तो सेठ जी हैं, हम भी ऐसा कभी टेस्टी खाना नहीं खाया, पिया नहीं, इतना टेस्टी क्या है, हमको भी दे दो। अच्छा सेठ जी कृपा करके लीजिए ना। ऐसे करके दारू दे दिया, फ्राई किया हुआ मांस दिया। सेठ जी दारू पीने के बाद नशा छाड़ गया। उसी दिन से सेठ जी दारू पीना शुरू किया। दारू पी पी के, दारू पी पी के ये सेठ जी उन लोगों को अपना घर पे बुलाया। बुला के रोज पार्टी माना जा, मा, मान, माना गया। सभी लोग पार्टी मानकर सभी लोगों अच्छा से नाचने लगे, गाने लगे, ऐसे रहने लगे। तो वो बदमाश लोग सेठ जी को बताया, सेठ जी बगल देश में खूबसूरत लड़की है, हीरोनी है, उसको बुलाने के लिए इतना धन संपत्ति का खर्च होता है, क्या हम लोग बुला सकते हैं? सेठ जी बताते हैं, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, बुलाओ, हम सारे खर्च, सबका खर्च दे देंगे। उसी प्रकार एक सप्ताह दूसरा राज्य का और एक सप्ताह और एक देश का लड़कियों को बुला बुला कर अपना पार्टी मनाने लगा। मम्मी पापा दोनों बहुत मेहनत से आ, पसीना बहा के जो कमाए हुए धन संपत्ति ये दोनों मिल करके पूरा नष्ट कर देने लगा। इसी प्रकार इन लोग धन संपत्ति इस्तेमाल करते समय लड़का का सारे धन खत्म हो गया। फिर लड़की ने बताया, मत डरिए, मेरे पास अस्सी करोड़ का धन है, वो भी सभी लोग मिल करके खत्म कर दिया। अंत में बच गया महल और जमीन, जमीन भी सब बेच दिया, घर भी अंत में बेच दिया। अंत में घर घर में खुली करने लगे दोनों। वो समय के अनुसार दोनों बूढ़ा हो गया। बूढ़ा होते होते सब खत्म हो गया। इसके बाद इन लोगों को जीने के लिए कुछ रास्ता चाहिए। अंत में दोनों दो गो कटोरा लेकर के भीख मांगते मांगते रास्ता पे जा रहे थे। उसी दिन भगवान Buddha इन दोनों को देख लिया। देखने के बाद उन, उन्होंने मुस्कुराने लगा। आनंद भंते जी भगवान Buddha जी से पूछा, भगवान Buddha आप किसी लिए मुस्कुराए?
आनंद, वो देख रहे हैं बूढ़ा बूढ़ी दोनों को। जी तथागत, ये दोनों पूरे इस शहर का सबसे बड़ा से धनवान थे। इन दोनों अगर जवान के समय में चीवर पहन लिए तो वो लड़का अरहत्व प्राप्त कर, कर, करेगा, लड़की अनागामी होगी। अगर मध्यम उम्र में दोनों चीवर पहनेंगे, पहन लिया तो लड़का अनागामी होता है, लड़की सकदागामी होती है। अगर कम से कम बुढ़ापा में दोनों घर द्वार त्याग करके चीवर पहन लिए तो लड़का सकदागामी होता है, लड़की सोतापन्न होती है। अब कुछ भी नहीं है। देखिए, भगवान Buddha को भी इन लोगों का जीवन बचा नहीं सकता था, उसी प्रकार इन लोग बदमाश हो गए थे। अपना जीवन का मजा में, ऐश करने में सब कुछ लगा दिए। ऐसा है तो हम लोगों को अच्छी तरह एक बात समझ में आता है, हमारे भाग्य बंद हो जाता है हम लोग करने वाले पाप के कर्म के अनुसार। इसीलिए इस जीवन में हम लोग अगर पाप करने लगेंगे तो हम लोगों का पुण्य भी ढप जाता है। देखिए, उन दोनों जवान के समय में चीवर पहन लिया तो एक अरहंत होता है, दूसरा अनागामी होती है। वो सारे गुण उन लोगों का जीवन में था, लेकिन वो सारे गुण करने वाले पाप के कारण सब बंद हो गया। कितना खतरनाक है ये सब। इसके बाद भगवान Buddha ये दारू पीने का, सुरा का, ये नशा का खतरा दिखाया है। ये नशा करने के कारण ही संदिट्ठिका धन जानी, इसी जीवन में अपना आंखों के सामने धन नष्ट हो जाता है। कलह जप वड्ढनी, कई प्रकार की गड़बड़, लड़ाई, झगड़ा सब कुछ हो जाता है। देखिए, कभी-कभी शादी में लोग दारू पीते हैं, कभी-कभी लोग जो कुछ में दारू पी करके हमेशा लड़ाई झगड़ा हो जाता है। जहाँ दारू पी, दारू पीता है वहाँ जरूर कोई ना कोई झगड़ा हो नहीं है।
तथा उन्होंने बताया ये नशा से रोगानंग आयतनंग, बीमार पड़ने के लिए बहुत मेन कारण है ये नशा करना। आप देखिए हर जगह के लोग दारू पीने वाले लोग कमजोर रहते हैं, हमेशा बीमार रहते हैं, लाखों अरबों रुपया का खर्च करना पड़ता है। इसके बाद अकित्ति संजननी, समाज में दारू पीने वाले लोगों के बारे में, नशा करने वाले लोगों के बारे में हर जगह बदनाम फैल जाता रहता है। इसके बाद कोपीन निदंसनी, कोपीन निदंसनी मतलब वो दारू पीने के बाद अपना शरीर के बारे में कोई ख्याल नहीं है, कपड़ा पहना या नहीं, कपड़ा उतार के लांटे रहता है, कोई शर्म नहीं है। आज भी देखिए ये कारण दारू पीने वाले लोगों के पास दिखाई देता है ना, कोई शर्म भय कुछ नहीं है, प्रज्ञा कमजोर होता है, शर्म भाग जाता है, खत्म होता है। ये नशा का खतरा है। लेकिन आर्य श्रावक तथागत भगवान Buddha के शिष्य लोग इसमें फंसते नहीं हैं। वे लोग जानते हैं ये दारू पीना अपाय मुख है, अपना धन को नष्ट करने वाले दरवाजा है। ऐसे समझकर वे लोग नशा करना छोड़ देते हैं। ये पहला हम आपको बताएं। दूसरा है विकाल विशिखाचर्यानुयोगो, अकाल में रास्ता में घूमना अपना जीवन को पतन करने का और एक कारण है। ऐसा है तो अकाल पे रास्ता पे जाना अपना संपत्ति नष्ट होने का कारण है। तथा उत्सव, मेला इत्यादि चीज खोज खोज के जाना, ये सारे धन नष्ट होने का एक कारण है। पहला क्या बताया? नशा करना। दूसरा अकाल में घूमना, यानी कि रात में नौ बजे के बाद अगर रास्ता पे घूमेंगे तो शक करते हैं लोग। लोग सोचते जरूर ये चोरी करने जाते होंगे रात्रि में, इसीलिए रात में घूमे घूमना पतन होने का कारण है। और तथागत भगवान Buddha ने बताया ये अकाल पे घूमने से अपना आरक्षा खत्म हो जाता है। या तो फिर चोर गुंडा लोगों उसको मार देता है, या तो फिर कई प्रकार गलत करने वाले लोगों के साथ मिल जाता है, या तो फिर घर पे रहने वाले अपना परिवार को बर्बाद हो जाता है। अपने पास जो कुछ महंगा सोना चांदी है तो वो सब नष्ट हो जाता है, तथा समाज में जो कुछ अपराध होता है उस पे शक हो जाता है। वो जो गलत नहीं किया फिर भी गलती में फंस जाता है। बहुत सारे कष्ट परेशान के लिए होता है ये अकाल में संचार करना। देखिए भगवान Buddha की ज्ञान। इसके बाद उन्होंने बताया, लोग मेला में घूमते हैं संगीत सुनने के लिए और बहुत कुछ दर्शन करने के लिए, हमेशा मेला में घूमते रहते हैं, इधर उधर रात्रि में उत्सव त्योहार में घूमते रहते हैं, फेस्टिवल में घूमते रहते हैं, त्योहार में उस पे पैसा बर्बाद करता है। भगवान Buddha ने बताया वो लोग भी पतन हो जाता है। इसके बाद उन्होंने बताया और लोग क्या करता है, जुआ खेलता है। जुआ खेलना भी विनाश मुख है, अपना जीवन को विनाश कर देता है, नष्ट कर देता है। अगर ये जुआ खेलने में जो कोई जीत गए तो उसको बाकी लोग नफरत करते हैं। जयंग वेरंग फसवती, जो जीत गया है उसके ऊपर नफरत उत्पन्न होता है। ये भोगानंग अपायमुखं, ये सब भोग संपत्ति को नष्ट करने वाले दरवाजा है। यहाँ देखिए, कभी दिवाली आता है, लक्ष्मी पूजा आता है, ऐसा पूजा में बहुत सारे लोग जुआ खेलते हैं, लेकिन कभी भी कोई भी समय पे जुआ खेलेंगे तो वो तो अपना जीवन पतन होने का कारण है। हमेशा नफरत दुश्मन लोग बढ़ जा बढ़ जाते हैं। हार गया तो अफसोस करते रहना पड़ता है। तथा संदिष्टिका धन जानी, आंखों के सामने धन नष्ट हो जाता है। सभागतस्स वचनं न रूहति।
जो जुआ खेलता है उन लोगों का बात कोई कभी मानता नहीं है। जुआ खेलने वाले लोगों की बातों पर कोई विश्वास नहीं रखता है। मित्ता मच्चानंग परिभूतो होती, इसका मतलब उसका दोस्त लोग उसको कभी विश्वास नहीं करता है, छोड़ देता है। कभी भी जुआ खेलने वाले लोगों को कोई पैसा देगा, विश्वास करेगा? नहीं। आवाह विवाह कानंग अपत्तितो होती, जो जुआ खेलता है उन लोगों का पारिवारिक जीवन, शादी का जीवन सफल नहीं होता है। अगर लड़का जुआ खेलने वाला जान गया तो लड़की का तरफ से लड़की का मम्मी पापा कभी अपना बच्ची को ऐसा बदमाश लोगों को देता नहीं है। इसीलिए अक्क धुत्तो आयम पुरुष पुग्गलो नालंग दार भरनाय, ये हर जगह फैल जाता है। ये ये तो जुआ खेलने वाले हैं, ये जुआखोर है, इसको कभी परिवार संभाल नहीं सकता है। ऐसा करके जुआ खेलने वाले लोगों के बारे में हर जगह बदनाम फैल जाता है। अभी हम लोग भोग को नष्ट करने वाले दरवाजा के बारे में जान गया क्या क्या है। नशा करना, अकाल में रास्ता पे घूमते रहना, मेला, त्योहार, फेस्टिवल इत्यादि में खोज खोज कर उसमें घूमते रहना तथा जुआ खेलना, ये चार कारण हम लोग बात किए। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया पंचमा कारण है पाप मित्र लोगों के साथ संगत। जो कोई जुआ खेलने में आसक्त हो गया तो, दारू पीने में आसक्त हो गया तो, या तो फिर स्त्री के साथ संगत करने के लिए आसक्त हो गया तो, झूठ बोलने के लिए, धोखा देने के लिए लग गया तो, तथा बदमाश काम के लिए लग गया तो, उन लोगों के साथ कोई कल्याण मित्र दोस्त बन जाएंगे? कभी नहीं। पापी लोग ही मिल जाएगा। जिस प्रकार आचरण करता है उसी प्रकार के लोग ही मिल जाता है। भगवान Buddha ने एक दिन बताया, नो चेला भेथ निपकं सहायं सद्धिं चरं साधु विहारि धीरं राजाव रठठं विजितं पहाय।
एको चरे मातंग रඤ්ඤේව නාගෝ। उन्होंने बताए, अपना सहाय के लिए, अपना जीवन बिताने के लिए, संगत करने के लिए कोई धार्मिक भगवान Buddha के रास्ता पे जाने वाले कल्याण मित्र के साथ संगत करना पड़ेगा। जीवन को कल्याण करने वाले मित्र के साथ संगत करना पड़ेगा। अगर ऐसा कोई नहीं मिल गया तो, ऐसा कोई गुणवान पुण्यवान कोई नहीं मिल गया तो, जो जीते हुए देश को त्याग करके जाने वाले राजा जैसा, जंगल में अकेले रहने वाले हस्ती राज जैसा अकेले रहना चाहिए। अगर अपना अपने के साथ संगत करने के लिए कल्याण मित्र चाहिए, गुण धर्म वाले, क्यों? उनके साथ उपदेश ले सकता है, आदर्श बन सकता है। अपने पास जो गुण नहीं है वो सारे गुण कल्याण मित्र से ले सकता है। ऐसा कल्याण मित्र नहीं है तो अकेला ही रहना सबसे महान है। इसके बाद धन संपत्ति को नष्ट होने वाले विनाश मुख है आलसी होना। वर्तमान देखिए आदमी लोगों का हाथ पैर का हिम्मत से दुनिया चलता नहीं है, मशीन का हिम्मत से दुनिया चलते रहता है। नहीं है तो 700 करोड़ लोगों को कैसे जी सकता है? ये मशीन के कारण सारे काम हो जाता है। भगवान Buddha ने बताया, आलसी लोग हमेशा अतिशीतंति कम्मं न करोति। ठंडा ज्यादा हो गया तो काम नहीं करता है। अति उन्हंति कम्मं न करोति, अभी तो बहुत गर्मी है ऐसा सोचकर गर्मी में काम नहीं करते हैं। अति सायंति कम्मं न करोति, अभी तो बहुत ही शाम हो गया है, रात हो गया तो अभी नहीं करेंगे। या तो फिर वो क्या करता है, अभी तो भूख लगता है इसीलिए नहीं करेंगे। या तो फिर वो सोचता है अभी तो पेट बहुत भर गया है इसीलिए नहीं करेंगे काम। या तो फिर वो सोचता है अभी तुरंत खा लिया है इसीलिए आराम करेंगे। या तो फिर वो सोचता है अभी तो ज़्यादा सुबह है, अभी कौन सी काम है, अभी तो बहुत रात हो गया, अभी कौन काम है, अभी तो बहुत बारिश है, बाद में करेंगे। वैसा आलसी लोग हमेशा अपना काम छोड़ देते हैं। आलसी लोग हमेशा वो कोई भी काम हटा देते हैं। वर्तमान में इसीलिए होता है, वर्तमान में सारे काम मशीन से होता है। अगर सोचिए एक युद्ध आकर के मशीन बर्बाद हो गया तो, तेल खत्म हो गया तो क्या हो जाएगा? सब खत्म हो जाएगा। आदमी को करने के लिए कुछ नहीं कर पाएगा। इसलिए उन्होंने बताया आलसी हो गया तो वो भी अपना जीवन का अपाय मुख है, धन संपत्ति नष्ट होने वाले दरवाजा है। तो ये छह प्रकार के अपाय मुख, धन संपत्ति को नष्ट होने वाले छह दरवाजा के बारे में आपको बताया। पहला है नशा में लोग आसक्त होना और अकाल में रास्ता पे घूमते रहना तथा मेला, त्योहार, फेस्टिवल इत्यादि में घूमते रहना। इसके बाद पांचवा है, छठा, चौथा है जुआ खेलना। इसके बाद पंचमा है पाप मित्र के साथ संगत करना। छठा है आलसी होना। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया कोई कोई दोस्त लोग होता है, उन लोग नशा करने के कारण दोस्ती बन गया। और दोस्त लोग होता है, उन लोग सामने आमने दोस्त हैं, जान देने के लिए तैयार, लेकिन विदा होने के बाद लूटने ठगने के लिए प्लानिंग बनाता है। अगर कोई सूरज उगने तक सोएगा तो पतन हो जाता है। दूसरा स्त्री लोगों के पास जाएगा तो, या तो फिर स्त्री पर आसक्त होने वाले व्यक्ति हैं तो पतन हो जाता है। हमेशा नफरत मन से रह गया तो पतन हो जाता है। ये सारे काम से अपना जीवन पतन हो जाता है। पापी दोस्त लोग रहना, कंजूस होना, ये सारी चीजों से एते चट्टाना पुरुषं धनसयंती, मानव को नष्ट कर देता है ये काम से। इसके बाद उन्होंने बताया पापी दोस्त रहना, पापी आचरण होना, ये आदमी का इसी जीवन तथा अगले जीवन खत्म कर देता है। उन्होंने बताया जुआ खेलना, दूसरा स्त्री के साथ संगत करना, दारू पीना, नशा करना, मजा खोज खोज के इधर उधर घूमते रहना, दिन में सोना, अकाल पे रास्ता पे घूमना, पाप मित्र के साथ संगत करना तथा तथा कंजूसी होना, ये एक सारे कारण से मानव नष्ट हो जाते हैं। इसके बाद उन्होंने बताया, लोग होता है उन लोग दारू पी के दारू से खुशी हो जाते हैं, दारू पीते रहते हैं और दूसरों का स्त्री लोग भी माया दिखा के अपना वश में करने के लिए कोशिश करते हैं, नीच काम करते रहते हैं। वो लोग पतन हो जाता है अंधेरा होने वाले चांद जैसा। कोई कोई लोग हैं कोई भी धन संपत्ति नहीं है, अगर वो लोग दारू दारू पीना नशा करना सीख गया तो प्यासे लोग पोखर में जाकर के पानी पीना शुरू करना जैसा, वो हमेशा उधार लेकर के नशा करना शुरू कर देता है। उसका परिवार सारे जीवन बर्बाद हो जाता है। दिन में सोने वाले, रात में जाग के रहने वाले, हमेशा नशा करने वाले लोगों को गृहस्थ जीवन सफलता नहीं बना सकता है। वो लोग हमेशा कहते हैं अभी तो बहुत ठंडा है, गर्मी है, भूख लगता है, थक गया है, अभी तो रात हो गया, अभी तो ज़्यादा सुबह है, अभी तो बारिश है। ऐसे रहने वाले लोग हमेशा पतन हो जाता है। योध सीतांच उन्हंच तिना भीयो न मन्यति। ठंडा गर्मी, ये ठंडा गर्मी के नाम से जो कुछ है वो सब घास के किनारे लटके हुए रहने वाले पानी का बूंदा जैसा भी नहीं मानना चाहिए। खरम पुरुष किच्चानी सो सुखान विहायति। वो लोग उदार है, जो करना है वो कर देता है। कौन? जो आलसी नहीं है वही, वो कभी पतन नहीं होता है। इसके बाद भगवान Buddha इस सूत्र उपदेश में दोस्त लोगों को पहचानने के बारे में बताया। ये भी हमारे जीवन के लिए बहुत ही ज़रूरी बात है। गुणधर्म को बढ़ाने के लिए हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट हम लोगों को कल्याण मित्र का ज़रूरत है।
एक दिन आनंद भंते जी बताया भगवान Buddha को, भगवान Buddha जी मुझे लगता है Buddha शासन से आधा कल्याण मित्र पर है। भगवान Buddha ने बताया नहीं नहीं, पूरे Buddha शासन ही कल्याण मित्र पर है। कल्याण मित्र है तो सब कुछ है, कल्याण मित्र नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आप देखिए, हम लोग हम लोग का मम्मी पापा कितना भी सुरक्षा करके रख दिया तब भी, कितनों भी हम लोग गोदरेज में डाल गोदरेज में डाल के सुरक्षा कर दिया तब भी, सोने का कमरा में डाल के सुरक्षा किया तब भी, स्कूल जाकर के पाप मित्र के साथ संगत में आ गया तो सब खत्म हो जाता है। संगत के अनुसार सभी लोग बदल जाते हैं। इसके बाद धीरे धीरे क्या करता है, वो लोग हमेशा पापी काम करते रहते हैं। ये सब कुछ सिर्फ बुद्धिमान लोगों को समझकर पाप मित्र को दूर कर सकता है। पाप मित्र लोग बहुत पसंद करते हैं अपना ज्ञान बना के रहने के लिए, ग्रुप बना के, दोस्त बना के रहने के लिए बहुत पसंद करता है। इसके बाद पाप मित्र बहुत पसंद करता है अपना विचारों में सभी लोगों को फंसाना। इसलिए हमेशा सोचना चाहिए, जो कोई गुण धर्म है वो सारे गुण धर्म ये पाप मित्र के साथ संगत से खत्म हो जाता है। हमेशा सोचना चाहिए हम कहाँ पर थे, अभी हम कहाँ पर हैं, इन लोगों का संगत से मेरा क्या कल्याण हो गया, मेरा क्या पतन हो गया, क्या ज्ञान मिला, क्या अज्ञान हुआ है, सब समझ के क्या करना चाहिए, पाप मित्र को दूर करना चाहिए। अच्छा से समझने के बाद मालूम हो जाता है पाप मित्र के साथ संगत करने से अपना सारे गुण धर्म पतन हो जाता है। पाप मित्र के साथ संगत करने से हमेशा अपना पास जो कुछ गुण था वो सारे गुण खत्म होके अपना जीवन में खराब आचरण आ जाता है। पहले अपना मम्मी पापा को लोग इज्जत करते हैं, प्यार करते हैं। स्कूल का टीचर गुरु लोगों को भी इज्जत सत्कार सम्मान करते थे, अपना बड़े बूढ़े लोगों को नमन करते थे। पाप मित्र के साथ संगत में आ गया तो सब छोड़ देते हैं। लोग कहता रे बुड़ुअक है, बड़े में पुरानी लोग जैसा करते रहता है, ऐसा करके वो क्या करता है, सब छोड़ देते हैं। ये है पाप मित्र संगत का खतरा। पाप मित्र को पहचानने के लिए बहुत बड़ा बुद्धि चाहिए। क्यों? पाप मित्र का संगत में फंस गया तो उसको बचना मुश्किल है। पाप मित्र अपना अपने को फुसलाता है, उसमें आराम से लोग फंस जाते हैं। इसलिए पाप मित्र को पहचान कर पाप मित्र को त्याग करने के लिए बहुत बड़ा बुद्धि चाहिए, ज्ञान चाहिए। नहीं है तो पाप मित्र से कभी नहीं बच सकता। सोचता है ये कैसे पाप मित्र हो सकता है, ये मेरा दोस्त है, ऐसा साधारण बना के हमेशा रहेगा। इसके बाद भगवान Buddha बहुत सुंदर से ये किसके साथ संगत करना चाहिए, किसके साथ संगत नहीं करना चाहिए, ये दिखा दिए हैं। भगवान Buddha ने बताया, मित्र के रूप से रहने वाले दुश्मन लोग हैं, उन लोगों को कहता है मित्र प्रतिरूपक, मित्र रूप से रहता है, लेकिन वो कौन है? अमित्र है, दुश्मन है। सचमुच में वो मित्र मित्रता में नहीं रहता है। ऐसा चार लोग हैं, वो चार लोग को पहचानना चाहिए। भगवान Buddha ने बताया, पहला मित्र प्रतिरूपक है अन्य दत्तुहर, वो मित्र नहीं है, मित्र रूप से रहता है, अन्य दत्तुहर। दूसरा है वची परम, वो भी मित्र नहीं है, मित्र रूप से रहता है। तीसरा है अनुप्य भानी, वो भी मित्र नहीं, मित्र रूप से रहता है। चौथा है अपाय सहाय, वो भी मित्र नहीं है मगर मित्र रूप से रहता है। अन्य दत्तुहर को हम लोग कैसे पहचान सकते हैं? वो हमेशा आता है अपना दोस्त से कुछ ना कुछ लेने के लिए। छोटा चीज, कम से कम छोटा चीज भी तो ले जाने का प्लानिंग बनाता है। छोटा चीज ले जाने के लिए आकर के बड़ा चीज ले जाता है। क्यों? इसको ये सब करना आसान पड़ता है, क्योंकि ये मित्र का रूप से आ जाता है।
उसको कोई भय उपद्रव आ गया तो वो तुरंत दौड़ के आ जाता है, आकर की मदद मांगता है। देखो हमको ऐसा ऐसा परेशान हो गया, तुम मदद करो ना। बहुत सारे तकलीफ बोलता है, परेशान बोलता है, अभी हमको खुदकुशी करने का मन है, बहुत हो गया ऐसा ऐसा बोलकर छोटा दुख भय आ गया तब भी बहुत मदद मांगता है। वो कौन है? अन्य दत्तुहर। उसको पहचानना चाहिए। ये अन्य दत्तुहर मित्र के पास चार कारण दिखाई देता है। क्या है वो? हमेशा वो आ जाता है कुछ ना कुछ ले जाने के लिए। इसके बाद छोटा चीज देता है, बड़ा चीज लेके जाता है। एक लेम चूस दे करके बहुत बड़ा चॉकलेट लेके जाता है, एक को मोबाइल लेके जाता है। छोटा चीज देता है लेकिन बड़ा चीज उठा के वो ले जाता है। दूसरा कारण अन्य दत्तुहर का। तीसरा है, कोई कष्ट आ गया तो, थोड़ा सा भी कष्ट आ गया तो आकर के बहुत बहुत मदद मांगता है, बहुत मदद मांगता है। चौथा है, वो अन्य दत्तुहर मित्र दूसरे लोगों के कल्याण मित्र के साथ संगत करता है। कैसे? अपना काम करने के लिए, अपना काम करने के लिए, ना कि अपना मित्र का कल्याण करने के लिए। दूसरों को मदद करने का कोई दयानुकंपा नहीं है, मगर अपना स्वार्थी मन से ये दोस्त के साथ रह गया तो मेरा कल्याण होगा, मेरा कल्याण होगा, इस इसी प्रकार संगत करता है। ये इसी प्रकार रहने वाले पाप मित्र लोग, हम सबसे पहले बताए थे ना, छंद से अगतिगामी होता है, क्रोध से अगतिगामी होता है, मोह से अगतिगामी होता है, भय से अगतिगामी होता है। भगवान Buddha ने बताया ये है पहला मित्र पहचानना चाहिए। कौन है वो? अन्य दत्तु हर। दूसरा है वची परम। वची परम मतलब वचन से बहुत अपना मन जीतने के लिए कोशिश करता है। वचन से बहुत अच्छा शानदार व्यक्ति है, अच्छा सीधा आदमी, वचन से वाणी से दिखाई देता है, बातचीत से। अतीतेन पटिसंथरतिं, वो हमेशा बात करता है जान देने के लिए। जैसा पहले मुझे ये ये चीज था, मुझे आप पहले मिल गया तो कितना अच्छा है, हम ये सारी चीज आपको ही देते हैं, अगर आप पहले मिल गया तो आपको ज़रा आपको एक सप्ताह पहले मिल गया तो दे सकता था, आप क्या करें, हम दूसरा को दे दिया है। ऐसे करके झूठ बात बोलते रहता है, बोलते रहता है हम पहले बहुत मदद कर सकता था, उस समय आप मिल गया तो फटाफट मदद कर सकते, लेकिन क्या करेंगे, वो सब खत्म हो गया है। ऐसा फुसलाने के बाद कोई भी फंस जाता है, सचमुच में तो मदद करने वाला ही है, हमको मिस हो गया, एक सप्ताह पहले इससे मिलना चाहिए था। ऐसे सभी लोग आराम से फंस जाता है। इसके बाद वो वची परम मित्र का और एक बात है, अनागतेन पटिसंतरति, भविष्य के बारे में बना के बोलता है। कैसे दोस्त लोग रहता है, आ भविष्य के बारे में बोलता है, हम भविष्य में बड़ा आदमी बनेंगे, भविष्य में हम पढ़ाई करके बड़ा आदमी बनकर आपको मदद करेंगे, आपको हम भविष्य में एक ज़मीन खरीद के दे देंगे, हम भविष्य में बड़ा होके एक गाड़ी खरीद के आपको ज़रूर देंगे, हम आपके लिए एक मंदिर बना देंगे, हम आपके लिए एक सुंदर घर बना देंगे। ऐसा करके भविष्य के बारे में बोलकर अहिंसक लोगों का मन जीत लेता है। इसके बाद वो लोग सोचता है सचमुच में ये तो भविष्य में मुझे मदद करेंगे, फंस जाता है। इसी प्रकार निरर्थकेन संगन्हाति, बिना अर्थ का बातों से मदद करता है। कैसे? पुराना पुराना चीज लेकर के बोलते रहता है और आलतू फालतू बात हमेशा बोलते रहता है। वो आदमी उसी कुर्सी पर रहता है मेरा मदद से, मैंने मदद किया उन लोगों को उसी जगह पे रहने के लिए, जाने के लिए। अभी तो हमको हमारा मदद से देखो उसी जगह का लोगों का भी कल्याण हो गया। ऐसा व्यर्थ बात बोलते रहते समय आराम से लोग फंस जाते हैं। लोग सोचते हैं बाप रे, सचमुच में ये व्यक्ति तो सभी लोगों के लिए सहायक सहायक होता है, इसके साथ हम रहेंगे तो मेरा भी कल्याण हो जाएगा। ऐसा लोग फंस जाता है वची परम पापी दोष के बातों में। इसके बाद दूसरा कारण है वची परम का, चौथा कारण है। पहला कारण क्या है? अतीत के बारे में बोलते रहता है, हम अतीत में ऐसे ऐसे था, आपको मदद कर सकता था लेकिन मुश्किल हो गया। नहीं तो फिर अनागत भविष्य के बारे में बोलते रहता है, हम जरूर करेंगे आपको मदद, हम बड़ा आदमी बनेंगे, आपको भी हम जगह दे देंगे, ऐसा करके। या तो फिर आलतू फालतू बात करते रहता है। देखो उस आदमी हमारा मदद से उसी जगह पर रहता है, हम मदद करने के कारण ही तो उन लोग का कल्याण हुआ है, ऐसा करके। चौथा प्रकार है पच्चुप्पन्नेसु किच्चेसु व्यसनं दस्सेति। सचमुच में उसी दोस्त से अगर मदद चाहेंगे तो लोग आता है, ये तो मदद करने वाला ही है, दोस्त मुझे कृपा करे कि हम कष्ट में फंस गया फंस गए हूँ, इसलिए मुझे मदद कीजिए। वो वर्तमान के बारे में बोलता है, कैसे? वची परम दोस्त, हे दोस्त क्या करे, हम भी कष्ट में फंस गया हूँ वर्तमान में, बहुत परेशान आ गया, मेरा परिवार का बीमार हो गया, ये परेशान हुआ, वो परेशान हुआ, हम उधार पे पैसा लेकर एक से किया, हम जरूर तुमको मदद करते हैं, लेकिन इस समय दोस्त माफ़ कीजिएगा बहुत मुश्किल, दूसरा कुछ उपाय लगाएंगे, लेकिन वर्तमान में बहुत मुश्किल है। तो वो सोचता है सचमुच में इसको कष्ट आ गया, इसीलिए से बोलता है। देखिए कितना खतरनाक है ये दोस्त भी। पहला दोस्त कौन है? अन्य दत्तुहर। हमेशा वो संगत करता है कुछ ना कुछ लूटने के लिए, दूसरा कोई विचार नहीं। वाची परम हमेशा आ गया तो अपना कष्ट के बारे में बोलते रहता है, अब तो मुझे कुछ नहीं कर सकता, हम भी बहुत परेशान में हैं, ऐसा करके। देखिए भगवान Buddha किस प्रकार समझाते दिखाते हैं समाज को सुधारने के लिए। इसीलिए तो भगवान Buddha की रास्ता, ये ज्ञान की रास्ता हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, हर एक धर्म के लोगों का कल्याण हो जाता है। किसी को कह नहीं सकता ये भगवान Buddha की ज्ञान हमारे लिए घटा होगा, जरूरत नहीं, ऐसा कभी किसी को नहीं कह सकता। इसलिए तथागत के रास्ता एक रिलीजन नहीं है, एक प्रैक्टिकल रास्ता है, आचरण करके अपनाना है। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया दूसरा एक मित्र का रूप से रहने वाले एक हैं, उसका नाम है अनुप्य भानी। अनुप्य भानी मतलब उसके पास एक दोस्त है, वो हमेशा बहुत प्रसन्न करता है। कैसे? अपने को सहाय करता है, ब-, जो कुछ कहता है उसके, उसको साथ हावट मिलाता है। कैसे? अगर मित्र कहेगा तो चलो हम लोग दारू पीने के लिए, इसके बाद वो कहेगा हाँ चले चले हम लोग पिएंगे, हमेशा हाँ बोलते रहता है। अगर बोल दिया तो चलो हम लोग उन लोग को मदद करेंगे, हाँ बहुत अच्छा बहुत अच्छा, चलिए हम लोग मदद करेंगे। इसके बाद अगर बोल दिया तो चलो उसको हम लोग मारेंगे मिलके, उस पे भी ये बोलता है हाँ बहुत अच्छा, हम भी आएंगे उसको मारने के लिए। ऐसा करके हमेशा हावट देता है, यानी कि जो कुछ कह गया तो उसमें हाँ बोलता है। वो कौन है? अनुप्य भानी मित्र का एक कारण है। तथा ये अनुप्य भानी मित्र पाप के लिए भी हाँ बोलता है, पुण्य के लिए भी, कुछ के लिए भी बोलते रहता है हाँ। ऐसा हाँ बोलने पर हम लोगों को कोई भी प्रिय होता है ना, अगर हम लोगों का बात कोई भी मानेंगे तो हम लोग को अच्छा लगता है। वैसा ये अनुप्य भानी पापी दोस्त हाँ मिला के, हावट मिला के साथ साथ देता है, लेकिन अंदर ऐसा नहीं। देखिए कैसा दूसरा कारण, सम्मुखास वर्णम भासति, आमने सामने गुण बोलता है दोस्त का, तुम तो ऐसा है, ऐसा गुण वाले हैं, तुम तो ऐसा गुण बहुत तुम्हारे पास है, तुम्हारे पास ऐसा ऐसा बहुत पुण्यवान गुण है, देखो तुम्हारा मदद से उन लोग बच गया। ऐसा करके अपना दोस्त लोगों का गुण आमने सामने मुंह पे बोल देता है, गुण फुसलाता है, बटर लगाता है। इसके बाद दोस्त जाने के बाद परमुखास अवन्नम भासति, पीठ के पीछे गाली देता है। वो हम जानते उसके बारे में, हम उसके सामने बताया अच्छा नहीं है ना, सामने उसका, उसको बदनाम करना, ये तो बहुत पापी है, दुष्ट है, धोखा धोखेबाज है। ऐसे करके पीठ के पीछे गाली देता है। इधर से इसको अच्छा बोल करके दूसरा जगह जाता है। जाने के बाद दूसरा लोग बोलता है उसको, तुम्हारा दोस्त बहुत अच्छा है, उनके पास बहुत गुण है, बहुत पुण्य करता है ना। ऐसे बोलने के बाद फिर ये बोलता है, हाँ वो मेरा दोस्त तो है, लेकिन मैं जानता उसके बारे में वो कैसा है, वो तो घटिया आदमी है, मेरे मदद से वो आगे बढ़ गया है, हर जगह पे अपना ही उठा के रखता है। देखिए ये चार प्रकार की गुण दिखाई देता है, कारण दिखाई देता है अनुप्य भानी दोस्त के पास। पहला क्या है, ये हमेशा हावट देता है, कुछ भी करेगा तो हाँ हाँ बोलता है, जी हाँ बोलता है। दूसरा है हमेशा आमने सामने गुण बोलते रहेगा। तीसरा, पीठ के पीछे गाली देगा। चौथा है, दूसरा लोग अपना दोस्त का गुण कहेगा तो वो गुण को गिरा देता है। तुम लोग कैसे जानते उसके बारे में, वो ऐसा ऐसा आदमी है, ऐसा करके वो पहले ऐसे था, मेरे मदद से ऐसे आगे बढ़ गया है, ऐसे करके कभी भी अपना दोस्त का गुण बढ़ाने नहीं देता है। ये मानव का स्वभाव बहुत आश्चर्य है, कभी पहचान नहीं सकता है, जानवरों का जैसा नहीं है। एक बार पेस नाम का एक आदमी भगवान Buddha से मिलने के लिए आया था। आकर के बताया, तथागत भगवान Buddha जी, ये जानवरों का तरीका पकड़ सकता है, जानवर गुस्सा आ गया तो वो दिखाता है, राग उत्पन्न हो गया तो वो दिखाता है, नाराज हो गया तो दिखाता है, सब कुछ जानवर अपना असलियत को दिखाता है। लेकिन मानव ऐसा नहीं है। मानव अपना असलियत को कभी दिखाता नहीं है। मानव बहुत ही बहुत गुप्त है। भगवान Buddha बताए, पेश वो बात वैसे ही है, आपने जो बताया वो सही है। मानव का सही स्वभाव बाहर से दिखाई नहीं देता है, मानव का असलियत दिखता नहीं है, नुका हुआ रहता है। मानव का हर एक चीज गुप्त है। देखिए, उसी प्रकार मानव के साथ आप हम सभी लोग इस संसार में जीवन बिताते हैं। तो अनुप्य भानी ये चार कारण से युक्त हैं। इसका मतलब पाप करेगा तब भी हाँ बोलता है, वर्णन करता है, पसंद करता है। पुण्य करेगा तब भी हाँ बोलता है, वर्णन करता है, पसंद करता है। तथा अपने के सामने गुण बोलता है, वो दूसरा कारण है। अपना दोस्त के सामने गुण बोलता है। लेकिन तीसरा कारण, पीठ के पीछे बदनाम बोलता है। और चौथा कारण, अपना दोस्त का गुण कहीं कहेगा तो वो गुण नुकाता है। दूसरा को पहचानना, दूसरा को बहुत साफ है, पहचानना आसान है, वो है अपाय सहाय। अपा सह अपाय सहाय मित्र को पहचानना आसान है।
वो दोस्त है मगर असली दोस्त नहीं है। दोस्त जैसा रहता है। ये अपाय सहायक दोस्त बहुत ही खतरनाक है। वो दारू पीने के लिए बहुत मदद करता है, नशा करने के लिए बहुत मदद करता है, अपने तरफ से नशीले पदार्थ ला के देता है पीने के लिए। ये सब कुछ अपाय सहायक मित्र का काम है। मगर दोस्त जैसा रहता है, दोस्त जैसा रह के दारू पीने के लिए, शराब पीने के लिए मदद करता है। या तो फिर बोलता है मजा के लिए, चलो हम लोग आज वहाँ घूम के आएंगे। जा करके चोरी करता है, चोरी करके ला के देता है अपना दोस्त लोगों को, ले लो हम मेरा पैसा से लाए हैं। ऐसे करके दोस्त को बांटता है चोरी करके। मित्र जैसा दिखता है लेकिन मित्र नहीं है, तथा वो हमेशा गलत यात्रा पे रहता है। अकाल पे इधर उधर घूमने के लिए बुलाता है, रात में घूमने के लिए बुलाता है, मेला, त्योहार, फेस्टिवल इत्यादि में घूमने के लिए बुलाता है। ये दोस्तों आ, समाज में अच्छे से पहचान सकता है ना, तुरंत पहचान सकता है। क्यों? हमेशा बुलाते रहता है, चलो वहाँ आज घूमेंगे, वहाँ मेला है, वहाँ दशहरा है, वहाँ दिवाली है, वहाँ शादी है, ऐसे करके लेके जाता है दोस्त लोगों को। हमेशा ही अपाय सहायक दोस्त अपना दोस्त लोगों को गलत काम के लिए ही ले जाता है। कभी ज्ञान सुनने के लिए, ध्यान करने के लिए, पुण्य करने के लिए नहीं, बल्कि पाप का काम के लिए ही ले जाता है। या तो फिर ये जुआ खेलने के लिए ले जाता है, जुआ खेलने का आदत दिलाता है, चलो जुआ खेलने के लिए बहुत पैसा आ जाएगा, इनकमिंग बहुत होगा। या तो फिर लड़की को छिड़कने के लिए, लड़का के पीछे जाने के लिए हमेशा लेके जाते रहता है। ऐसा व्यभिचार करने के लिए, स्त्रियों के साथ संगत करने के लिए, घूमने के लिए ये ले जाता है। देखने में लगता है ये तो असली दोस्त है, खुश सारे खुशी हमको लाके देता है, लेकिन ये अपाय सहायक दोस्त के साथ रहने के कारण जरूर नरक में जन्म लेना पड़ता है। क्यों? अपाय सहायक दोस्त के साथ रहने से कभी पुण्य नहीं कर सकता है, हमेशा पाप होता है। इसीलिए उसका नाम है अपाय सहायक। अपाय मतलब नरक, सहायक मतलब मदद करना। नरक के लिए मदद करने वाले दोस्त अपाय सहायक बहुत ही खतरनाक है। अभी आप जान गए चार प्रकार की दोस्त के बारे में। चार प्रकार की दोस्त अलग-अलग प्रकार की गुण से अपना दोस्त को फंसा देता है। भगवान Buddha ने बताया, भगवान Buddha की रास्ता पे जाने वाले प्रज्ञावान लोग अन्य दत्तुहर वची परम अनुप्य भानी अपाय सहायक ये लोगों को पहचानता है। कैसे? ये मित्र नहीं है, अमित्र है। कौन पहचानते हैं? भगवान Buddha की रास्ता पे जाने वाले प्रज्ञावान लोग। आर का परिवाज्य मग्गम पटि भयं यथा। उसी प्रकार दोस्त लोगों गलत रास्ता, खतरनाक रास्ता पे जाना देख करके उन लोगों को दूर से दूर करने के लिए बताया। कैसे? अगर कोई जंगल में आदमी को मारने वाले हाथी हैं तो, बाघ है तो, शेर है तो, बालू है तो, चोर डकैती लोग हैं तो, ऐसा खतरनाक रास्ता पे, ऐसा खतरनाक जंगल पे कोई नहीं जाता है। कोई बुलाएगा तब भी नहीं जाएगा। वैसे ही भगवान Buddha ने बताया, पापी, ये चार प्रकार की पापी दोस्त को दूर से दूर करना चाहिए। इन लोगों का खतरा देखना चाहिए। क्यों? ये सभी लोग हमारे जीवन के लिए बहुत ही खतरनाक है, लेकिन ये काम करना बहुत ही मुश्किल, कठिन है। क्यों? क्योंकि ये मित्र, ये अमित्र लोग, पापी लोग मित्र रूप से रहता है। देखिए, वची परम मित्र पहचानना एकदम मुश्किल है, एकदम मुश्किल, कितना फंस जाते हैं। अन्य दत्तु हर मित्र भी पहचानना मुश्किल है, अपाय सहायक भी ऐसे ही है। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया, संगत करने वाले दोस्त चार प्रकार के होते हैं। जो संगत नहीं करना चाहे उन लोग कितना प्रकार के, चार प्रकार के हुआ है। और अभी भगवान Buddha ने दिखाया, संगत करने वाले कल्याण मित्र भी चार प्रकार के हैं। पहला है उपकारक मित्र, दूसरा समान सुख दुख मित्र, तीसरा अत्थखाई मित्र, चौथा अनुकंपक मित्र। देखिए भगवान Buddha समाज को सुधारने के लिए, समाज का कल्याण के लिए कितना खूबसूरत रास्ता दिखाए। लोग भगवान Buddha को पूजा करते रहता है, लेकिन भगवान Buddha के ज्ञान के बारे में कोई नहीं जानते हैं। अंधेरा में डूब गया ये संसार। तथागत भगवान Buddha ने बताया, गृहपति पुत्र, ये कारण से उपकारक मित्र को पहचान सकता है। उपकारक मित्र हमेशा अपना प्रमादी मित्र को रक्षा करता है। या प्रमाद मित्र मतलब अपना दोस्त कभी कष्ट में गिर गया तो, परेशान में आ गया तो वो क्या करता है? अनुकंपा मन से, दया मन से मदद करता है। वो उपकारक मित्र का कारण है। हमेशा रक्षा करता है अपना दोस्त लोगों को। वो सापत्तेयं रखती, अपना दोस्त का सामान, आभूषण, धन संपत्ति सब कुछ सुरक्षा करके देता है। एक रुपया का भी धोखा नहीं देता है। बहुत आश्चर्य। उपकारक मित्र का कारण है। उपकारक मित्र कैसा है? हमेशा दोस्त को सुरक्षा करता है, कष्ट परेशान आ गया तो मदद करता है। सोचिए दोस्त कोई कष्ट में फंस गया, वो क्या करता है? दोस्त का सारे कीमती चीज तुरंत लेकर के नुका के रखता है, या ताकि कोई लेगा नहीं। भी तत्सरणं होती। अगर अपना दोस्त भय, हिंसा, डर इत्यादि दुख में फंस गया तो अपना दोस्त उपकारक मित्र को सुनाई देता है, दोस्त को ऐसा कष्ट में आ गया है, तुरंत जाता है, तुरंत अपना दोस्त के पास जाता है, अपना काम को छोड़कर जा करके सारे डर भय सब छो-, छुड़ाता है, मन को मजबूत कराता है। तथा उपन्ने किच्च करणीय तद्दि गुणं भोगं अनुपदेति। जो कुछ काम है मित्र को नहीं कर सकता है तो ये क्या करता है, जा करके अपने तरफ से खर्च करके मदद करता है। भगवान Buddha ने बताया अगर मित्र को सौ रुपया का जरूरत है तो ये दो सौ रुपया देता है, लाखों रुपया का जरूरत है दो लाख रुपया देता है। ये गुण है उपकारक मित्र के पास। पहला क्या है, कष्ट परेशान आ गया तो अनुकंपा करके मदद करता है।
और, अ, दोस्त का सारे सामान सुरक्षा करता है, धन संपत्ति इत्यादि। और डर भय आ गया तो हमेशा वो डर भय हटा देता है, जाकर के तुरंत मदद करता है। इस चौथा, अगर कोई काम है दोस्त को नहीं कर सकता है लेकिन वो शुरू किया, वो ऐसा काम पे तुरंत ये मदद करता है। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया दूसरा मित्र, हर एक मित्र के पास चार चार गुण हैं। समान सुख दुख मित्र, ये समान सुख दुख मित्र को अपना दोस्त लोग सुखी से जीवन बिताना देख के बहुत खुशी है। दुखी से जीवन बिताना देख लिया तो दुख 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 लगता है। ऐसा दोस्त भी होता है ना समाज में। कोई दोस्त खुशी से रह गया तो बहुत खुश नसीब आता है, बहुत खुशी से रहते हैं। अगर उसी दोस्त को कोई दुख आ गया तो इसको भी दुख आ जाता है। गुह्य मसाचिकति, अपना जीवन, जीवन का सारे प्राइवेट बातें अपना दोस्त को बताता है। यानी कि वो दोस्त अगर अपना, अ, च-, अ, गुप्त बातें, अपना जीवन का गुप्त बात दोस्त को बता दिया तो वो गुप्त बात सब सुरक्षा करता है, किसी को बताता नहीं है, सब छुपा के रखता है। अगर कष्ट है तो तुरंत मदद करता है, वो सुरक्षा करता है। कष्ट परेशान आने के बाद अपना दोस्त को कभी छोड़ता नहीं है। दोस्त ये कष्ट परेशान, दोस्त का सारे परेशान दुख तकलीफ खत्म होने तक दोस्त के पास ही रहता है। तथा जीवितं पिस्स अत्थाय परिच्चत्तं होती, कभी भी अपना दोस्त लोगों का कल्याण के लिए अपना जीवन भी त्याग करने के लिए तैयार है। अपना जीवन के बारे में भी बिना सोचकर अपना दोस्त को सुरक्षा करने के लिए सोचता है। इसी प्रकार मदद करने वाले दोस्त लोग हैं। देखिए, हम अभी आपको बताए थे समान सुख दुख मित्र का चार कारण क्या था। पहला है, अपना दोस्त खुशी से रह गया तो बहुत खुश हो जाता है, अपने दोस्त दुख में रह गया तो दुखी हो जाता है। दूसरा गुण क्या है? दोस्त का सारे गुप्त बात अपने को बता दिया तो सारे गुप्त बात को सुरक्षा करता है।
तथा कोई भी कष्ट परेशान आ गया तो, तीसरा है ये, कोई भी कष्ट परेशान आ गया तो अपने दोस्त को कभी छोड़ता नहीं है। परेशान खत्म होने तक दोस्त के साथ रहता है। तथा चौथा है, कभी भी अपना दोस्त का कल्याण के लिए, दोस्त के लिए, मित्र के लिए अपना जीवन भी त्याग करने के लिए वो तैयार हो जाता है। अपना जीवन के बारे में बिना सोचकर दोस्त को, मित्र को सुरक्षा करता है। ये चौथा कारण। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया अत्थखाई मित्र के बारे में। अत्थखाई मित्र हमेशा अर्थ से मदद करता है अपना दोस्त को, दोस्त का कल्याण के लिए हमेशा सहायता करता है। कैसे? पापा निवारेति, यानी कि अपना दोस्त अगर पाप करेगा तो पाप से मुक्त कराता है, पाप से बचाता है। कैसे? दोस्त को हमेशा कारण बताते हैं, ये नहीं करना चाहिए, ये अपना जीवन को बर्बाद कर देगा। दोस्त को लगेगा ये बहुत परेशान करता है, बार बार हमको उपदेश देता है, बहुत हेडेक है लगेगा, फिर भी ये अत्थखाय मित्र अपना मित्र को छोड़ता नहीं है। साथ में रह करके डांट सुन सुन कर भी अपना दोस्त का कल्याण के लिए काम करता है, पाप से मुक्त कराता है। तथा कल्याणे निवेशेति, अच्छा आदत अच्छा गुणधर्म में लगाता है। ये दूसरा कारण। अत्थखाय मित्र का पहला कारण क्या है? पाप से बचाता है। दूसरा कारण कल्याण निवासेति, अच्छा आदत गुणधर्म में लगाता है। देखिए, कोई कोई लोग माँ एवं पिताजी को, गुरु लोगों को सेवा सत्कार सम्मान नहीं करता है। ये अत्थकाय मित्र क्या करता है? अपना दोस्त को माँ पिताजी गुरु लोगों को सेवा करने के लिए लगवाता है। कभी कभी अपना दोस्त गुस्सा आने के बाद मम्मी पापा पे गुस्सा करता है, डांटता है। ये सुनकर धीरे और एक जगह पे ले जा करके प्यार से करुणा से सिखाता है, ऐसे मत करिए, पाप है। माँ पिताजी दोनों को सेवा करना चाहिए, मैत्री करना चाहिए, मैत्री मन से माँ एवं पिताजी से के साथ बात करना चाहिए। तू अरे ऐसा शब्द माँ पिताजी के साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्यार से समझाते हैं।
ऐसा समझाने पर वो दोस्त सुधर जाते हैं। धीरे धीरे या ये क्या करता है, पूछता है, आपका भी मम्मी पापा को नमन किया है नहीं? नहीं, ऐसा है तो आज चलिए हम लोग आपका मम्मी पापा को नमन करेंगे। आप मम्मी पापा का कपड़ा धोता है कि नहीं? नहीं। हाँ, ऐसा नहीं है तो चलिए माँ पिताजी का कपड़ा धोएंगे। ऐसा करके अच्छा काम पे, अच्छा गुण धर्म पे लगाता है। ऐसा दोस्त लोग भी वर्तमान में है, लेकिन नहीं के बराबर थोड़ा है। माँ पिताजी को प्यार करने का तरीका सिखाता है। बोलता है, हम तो कभी मेरे माँ पिताजी को कभी ऐसा नहीं डांटे, आप उसी प्रकार डांट दिया सुनकर मुझे बहुत दुख आ गया। आप मेरा दोस्त हैं, आप मेरा दोस्त, इसीलिए हम आपको कहते हैं, ऐसे आप क्यों करते हैं, मत करिए। ऐसे बोलने पर अपना दोस्त सुधर जाता है। इसके बाद गुण है ये अत्थकाय मित्र का असुतन सावेति, जो नहीं सुना है वो बातें सुनाता है। इसका मतलब भगवान Buddha की ज्ञान अगर नहीं सुना तो लेके जाता है, चलिए उसी आश्रम में उस जगह के उसी भंते लोग भगवान Buddha की पवित्र वाणी बताते हैं, चलिए सुनेंगे, चलिए ध्यान करेंगे। इसी प्रकार अपना दोस्त को ज्ञान की रास्ता पे ले जाता है। ऐसा है तो ये अत्थकाय मित्र अपना जीवन के लिए बहुत भाग्य है। क्यों? वो अगर जो कुछ ज्ञान नहीं सुना तो सुनाता है। ऐसा ऐसा ज्ञान की बात है, ऐसा करके सुनाता है। चौथा कारण है अत्थकाय मित्र का सग्गस्स मग्गं आचिक्कति, स्वर्ग का मार्ग बताता है। देवताओं के पास जन्म लेने का मार्ग के बारे में बताता है। किसके साथ ये होता है? कल्याण मित्र के साथ। अत्थकाय मित्र से क्या क्या हुआ है? पहला क्या है? पाप से मुक्त कराता है, अच्छा गुणधर्म पे लगाता है। इसके बाद जो नहीं सुना है वही ज्ञान की बातें सुनाता है। तथा सग्गस्स मग्गं आचिक्खति, स्वर्ग का मार्ग बताता है। देखिए कितना भाग्य है ऐसा कल्याण मित्र अगर आपके पास है तो। इसीलिए भगवान Buddha ने बताया ये मित्र लोग अपना जीवन के लिए बहुत ही उपकारक है। कौन कौन है वो? अन्यदत्तुहर, ये दोस्त लोग हमारे जीवन के लिए बहुत ही खतरनाक है। कौन है? अन्यदत्तुहर, वची परम, अनुप्य भानी, अपाय सहाय। वो चार लोग पाप मित्र लोग हैं, कल्याण मित्र नहीं है। लेकिन कल्याण मित्र कौन है? कल्याण मित्र दूसरा है। हम अभी आपको बताएं, अत्तखाई समान सुख दुख अनुकंपक, ये गुण कल्याण मित्र के साथ है। उपकारक, समान सुख दुख, अत्तखाई, अनुकंपक, ये चार। इसके बाद चौथी मित्र, चौथी मित्र कौन है? अनुकंपक। अनुकंपक भी अच्छा मित्र है। ये अनुकंपक मित्र क्या करता है हमेशा? अनुकंपक मित्र का भी गुण है। देखिए, उनको सुनाई देता है अपना दोस्त पतन हो रहा है। पहले उपोसथ लिया था, ध्यान कर रहा था, ज्ञान सुन रहा था, अभी कुछ नहीं करता है। पहले दान दिया था, अभी दान भी नहीं देता है। इनको सुनाई दे, सुनाई देता है, तुरंत इनका मन में दुख उत्पन्न होता है। कैसे दुख उत्पन्न होता है? अरे मेरा दोस्त ऐसा पुण्य अभी नहीं करता है, सील नहीं, नहीं लेता है, सील पालन नहीं करता है, दान देता नहीं है, दुख उत्पन्न होता है मन में। इसके बाद अभवे नस्य ननंदति, खुशी उत्पन्न नहीं होता है। लेकिन असत्पुरुष लोगों को ऐसा नहीं, पाप मित्र को ऐसा नहीं। पाप मित्र को खुशी उत्पन्न होता है, हाँ बहुत अच्छा, ऐसा ही होना चाहिए, पतन होना चाहिए। लेकिन कल्याण मित्र को दुख उत्पन्न होता है, अपना दोस्त ऐसा गुण धर्म से हट गया तो। इसके बाद भवेन सनंदति, अपना दोस्त आगे बढ़, बढ़ने के बारे में, अपना दोस्त का बढ़ाव सुनने के बाद खुशी उत्पन्न होता है। पहले उसको कोई नौकरी नहीं मिला, अभी अच्छा नौकरी मिल गया है, बहुत अच्छा, अच्छा जमीन लिया, कितना अच्छा है, सुंदर घर बनाया, गाड़ी ले लिया, बहुत अच्छा है। अभी वो उपोसथ लेता है और अच्छा है, दान भी देता है, पुण्य करता है। ऐसा अपना दोस्त के बारे में सुनाई देता है। सुनाई देने के बाद, सुनने के बाद सोचता है कितना अच्छा है, कितना लाभ है। हम उनके बारे में ऐसे ही सोचे बहुत पहले से ही। ऐसा दोस्त के साथ संगत करना कितना अच्छा है, ऐसे लोग के साथ मिलना भी अच्छा है, क्यों आगे बढ़ता है। ऐसे करके अपना दोस्त का कल्याण के बारे में सुनकर खुशी हो जाता है। अगर अपना दोस्त ध्यान करना सुन लिया तो बहुत खुश हो जाता है। तथा अवन्नं भनमानं निवारेति। अगर कोई अपना दोस्त अपने के सामने अपना दोस्त का अपमान करेगा तो बोलता है हाँ हाँ ऐसे मत कहो, वो ऐसा नहीं है, उसके पास ऐसे ऐसे गुण हैं, इसीलिए आप लोग ऐसे मत कहिए। ऐसे करके अपना दोस्त को जो डांटता है, उन लोगों को रोकता है, दोस्त का गुण बोलता है। तथा वन्नम भनमानम पसंसति। अगर कोई लोग अपना दोस्त का गुण बोलेगा तो बोलता है आ आप सही हैं, बहुत अच्छा, आप जो मित्र के बारे में बोलते हैं ना वो वही सही है, बहुत अच्छा है, आप जो बोलता है वो गुण उसके पास है। ऐसे करके अपना दोस्त का गुण बोलता है। वो कौन है? अनुकंपक मित्र। अनुकंपा है उनके पास। पहला अनुकंपक मित्र का पहला कारण क्या है? अगर उनको सुनाई दिया तो पहले अपना दोस्त अच्छा था, अभी पतन हो गया है, तुरंत दुख उत्पन्न होता है। मेरे दोस्त पहले ध्यान किया, सील सुरक्षा किया, दान दिया, अभी कुछ भी नहीं है, ऐसा करके दुख उत्पन्न होता है। तथा भवेन सनंदति, अपना दोस्त आगे बढ़ना देख करके खुशी हो जाता है। अच्छा नौकरी मिलने के बाद, अच्छा से पढ़ने के बाद, पढ़ने के कारण, या तो फिर जमीन वगैरह खरीदने के कारण, कारण गाड़ी खरीदने के कारण बहुत ही बहुत खुशी हो जाता है। दूसरा, तीसरा कारण क्या है? तीसरा कारण है, अगर इनके सामने अगर अपना मित्र का अपमान कोई करेगा तो तुरंत अपना मित्र को बचाता है। हाँ हाँ ऐसे मत कहिए, वो अच्छी है, ऐसे करके। चौथा है वन्नम भनमानम प्रशंसति, अपना दोस्त का गुण कहता है। अगर अपने के सामने कोई दोस्त का गुण कह दिया तो उसको बोलता है आप सही कहते, बहुत अच्छा, वैसे ही मेरा दोस्त, ऐसे करके दोस्त का गुण और बढ़ाता है। भगवान Buddha ने बताया ये चार मित्र हैं, वो बहुत महान हैं। कौन है? उपकारक मित्र, समान सुख दुख मित्र, अर्थखाय मित्र, अनुकंपक मित्र। तथा ये लोग सक्कच्चम पैरुपासेय माता पुत्तंग ओरसंग। ये लोग माताजी अपना एकलौता बेटा को कैसे सुरक्षा करता है, वैसे ही ये माँ अपना एकलौता बेटा को प्यार करता है, वैसे ही ये मित्र को संगत करने के लिए बताया।
कैसे? अपना माँ एकलौता अपना बेटा के साथ संगत करते ना प्यार से, एकदम मन लगा के, वैसे ही इस दोस्त के साथ संगत करने के लिए भगवान Buddha ने बताया। देखिए भगवान Buddha की उदाहरण कितना खूबसूरत थे। पापी दोष हटाने के लिए कैसे बताया? खतरनाक रास्ता पे नहीं जाने के लिए बताया ना, उसी रास्ता पे बाघ हैं, टाइगर हैं, शेर हैं, चोर डकैत गुंडे लोग हैं, उसी रास्ता दूर करना जैसा पाप मित्र दूर कर दीजिए। माँ अपना बेटा के साथ रहता है, वैसा कल्याण मित्र के साथ रहिए, वो हमेशा आगे बढ़ता है, कभी पतन नहीं होता है। पैसा धन संपत्ति से भी बढ़ता है, बढ़ता है, कल्याण कीर्ति से भी बढ़ता है। भगवान Buddha इसके बाद इस सूत्र में अपना जो कमाने वाले धन चार भाग में बांटा जा, बांट दिया है। एकेन भोगे भुंजेय, अपना धन संपत्ति कमाएगा तो वो धन संपत्ति चार भाग में करके एक भाग लेना चाहिए रोजीना खाने के लिए। द्विहि कम्मम पयोजे, दो गो भाग अलग करना चाहिए अपना जो बिजनेस का काम के लिए लगाना है उसके लिए। चतुर्थांच निधापेय आपदासु भविष्यति, और एक बचा हुआ है, पहला क्या करना चाहिए रोजीना खाने के लिए, और दो को हटाना चाहिए अपना बिजनेस वगैरह आगे बढ़ाने के लिए। इसके बाद और एक बचा है चौथा, निधान करना चाहिए। कैसे बैंक में डालना चाहिए या कहीं रखना चाहिए, भविष्य में काम आएगा, कोई कष्ट परेशान आ गया तो लेने के लिए। सोचिए एक हजार रुपया कमाया एक महीना में, उसी एक हजार रुपया चार गुना में कैसे बांटेंगे? अढ़ाई सौ रुपया लेना चाहिए रोज खाने के लिए। इसके बाद पाँच सौ रुपया दो गुना है ना, पाँच सौ रुपया अलग करना चाहिए अपना बिजनेस इत्यादि काम के लिए लगाना है। और कितना बाकी है? अढ़ाई सौ रुपया। अढ़ाई सौ रुपया लेना चाहिए रखने के लिए, भविष्य में कोई कष्ट परेशान आ गया तो लेना है। कभी कभी लोग धन संपत्ति कमाते हैं, कमाने के बाद बहुत मेहनत करके कमाता है, फिर घर जा घर जा कर के क्या करता है? आराम करता है। अभी तो दो तीन महीना कमाया है, आराम करके सारे धन संपत्ति को खत्म कर देता है। आलसी है, लगातार काम करने का हिम्मत नहीं है। और लोग क्या करता है? उधार लेता है दूसरों से, उधार लेकर के उसी उधार का पैसा खत्म होने तक खाता खाता पीता है, ऐश करता है। पैसा खत्म होने के बाद फिर दुख आ जाता है। कभी-कभी ये आलसी होने के कारण घर का किराया भी नहीं दे पाता है, बहुत मुश्किल से जीवन बिताना पड़ता है। कोई कोई लड़का लोग लड़की लोग पैसा कमाता है, पैसा कमा के फालतू पैसा बर्बाद कर देता है। कपड़ा उपड़ा में जो ज़रूरत नहीं वैसा चीज़ खरीद कर पैसा बर्बाद कर देता है। कभी-कभी तीन चार पाँच छः महीना का पैसा एक दिन में ख़त्म कर देता है। एक टीवी खरीद करके पूरा पैसा ख़त्म कर दिया एक साल का। क्योंकि कभी-कभी बहुत सारे जगह पे अच्छा सैलरी नहीं मिलता है, बहुत कम सैलरी मिलता है, इसीलिए वो सैलरी संभाल के खर्च करना पड़ता है। इसीलिए इधर उधर घूमने के लिए, दारू पीने के लिए, ख़त्म करने के लिए पैसा एक भी खर्च नहीं करना चाहिए। कोई कोई लोग क्या करता है, कोई शादी आ गया तो उधार पे पैसा लेकर के शादी मनाता है। उधार पे पैसा लेकर के शादी मनाने के बाद दूसरों को इज्जत दिखाने के लिए पूरा गांव को हम लोग बहुत बड़ा से शादी करवाया है, देखो हमारे बारात कितना बड़ा है, ऐसे करके उधार से सब करके बाद में पछताता है। उसी प्रकार बहुत सारे परेशान तकलीफ पूरे दुनिया में है, क्योंकि सभी लोग संतुष्ट नहीं है, बहुत अहंकार है, एक दूसरे से ज़्यादा दिखाने के लिए कोशिश करता है अपना हिम्मत। लेकिन भगवान Buddha ऐसा नहीं बताए। भगवान Buddha की रास्ता पे जाने वाले आर्य श्रावक लोग, उनके शिष्य लोग ऐसा अपना इज्जत सत्कार सम्मान के लिए फालतू काम नहीं करता है। इसीलिए भगवान Buddha ने बताया अपना धन चार गुना करना चाहिए। एक गुना लेना चाहिए रोजीना खाने के लिए, दो गुना क-, खर्च करना चाहिए अपना बिजनेस खेती उती का आगे बढ़ाव के लिए, और एक गुना खर्च करना चाहिए, रखना चाहिए बैंक में या कहीं भविष्य में लेने के लिए, कोई कष्ट परेशान आ गया तो। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया छह दिशा के बारे में। किस प्रकार से उन्होंने बताए, उन्होंने बताया पूर्व दिशा में माँ पिताजी हैं तथा दक्षिण दिशा में गुरु सज्जन लोग हैं, पश्चिम दिशा में अपना परिवार बाल बच्चे तथा उत्तर दिशा में दोस्त हैं। नीचे दिशा में नौकर नौकरानी सेवक लोग हैं। ऊपर दिशा में श्रमण ब्राह्मण संत लोग हैं। इसका मतलब अगर पूर्व दिशा देखेंगे तो माँ पिताजी याद आना चाहिए तथा दक्षिण दिशा देखेंगे तो गुरु सज्जन लोगों को याद आना चाहिए। पश्चिम दिशा देखेंगे तो परिवार बाल बच्चे याद आना चाहिए। उत्तर दिशा देखेंगे तो दोस्त को याद आना चाहिए। नीचे दिशा देखेंगे तो सेवक लोग को याद आना चाहिए। ऊपर दिशा देखेंगे तो श्रमण ब्राह्मण लोगों को याद आना चाहिए। भगवान Buddha ने बताया, गृहपति पुत्र, पूर्व दिशा में रहने वाले माँ एवं पिताजी दोनों को इसी प्रकार पांच प्रकार से सेवा करना चाहिए। पहला है, बच्चे लोग अपना माँ पिताजी को पोषण करना चाहिए। कैसे? उस बच्चे लोगों को अपना माँ पिताजी देखने के बाद याद आना चाहिए, यही मम्मी पापा हमको बचपन से पाले हैं, पोसे हैं, इसलिए हम भी उन माँ पिताजी को पालेंगे, पोसेंगे, वैसा याद आना चाहिए। और किच्चन ने संकरिस्सामी, दूसरा कारण क्या है? अपना बूढ़े मम्मी पापा के बारे में सब कुछ खोज कर ख्याल रखना चाहिए। कैसे? माँ पिताजी बूढ़े माँ पिताजी जो कुछ काम करके आया वो सारे काम को देखना चाहिए। मम्मी पापा बूढ़ा हो गया तो वो सारे काम देखने के लिए और कोई नहीं है। ऐसे है तो मम्मी पापा का सारे कर्तव्य बच्चे लोग निभाना पड़ता है। ये दूसरा कारण। पहला कारण क्या है? मम्मी पापा दोनों को पोषण करना चाहिए। दूसरा कारण, मम्मी पापा बूढ़ा होने के बाद मम्मी पापा का सारे काम बच्चे लोग करना चाहिए। तीसरा, कुलवंशन ठपे सामी, अपना कुल परंपरा को ले जाना चाहिए। चौथा कारण है दायाजम पटिपच्छामि, माँ पिताजी जो कमाया है वो धन संपत्ति, पेड़ पौधा, जमीन, गाड़ी, घर द्वार इत्यादि संपत्ति बिना नष्ट करके रक्षा करना चाहिए।
ये चौथा कारण। अंतिम कारण है माँ एवं पिताजी मरने के बाद उनके नाम से संत लोगों को दान दे करके, महासंघ को दान दे करके पुण्य माँ पिताजी को देना चाहिए। ये बच्चे लोग अपना मम्मी पापा को करने वाली सेवा है, पांच प्रकार की सेवा। एक जगह पे भगवान Buddha ने बताया, जो कोई बच्चे हैं अपना मम्मी पापा दोनों को अगर असलियत में प्यार करना चाहेंगे तो भगवान Buddha धर्म आर्य महासंघ प्रति श्रद्धा दिलाना चाहिए। अगर सील सुरक्षा नहीं करेगा तो अपना माँ पिताजी दोनों को सील सुरक्षा करने के लिए मदद करना चाहिए। अगर अपना मम्मी पापा कंजूस हैं तो, त्यागी नहीं है तो उन लोगों का हाथों से दान दिलाना चाहिए दूसरों को। माँ पिताजी के पास धर्म की ज्ञान नहीं है तो क्या करना चाहिए? माँ पिताजी दोनों को धर्म की ज्ञान दिलाना चाहिए, ज्ञान बताना चाहिए। मम्मी पापा के पास अगर प्रज्ञा नहीं है तो प्रज्ञा को दिलाना चाहिए। ऐसा हो गया तो कैसे? भगवान Buddha प्रति श्रद्धा उत्पन्न करवाया तो, सील सुरक्षा करवाया तो, उन लोग का हाथों से दान दिलाएंगे तो, धर्म की ज्ञान उन लोग को बता देंगे तो, और प्रज्ञा बढ़ाने के लिए मदद करेंगे तो, ये हैं मम्मी पापा का असलियत सेवा। इसी प्रकार सेवा करेंगे तो माँ पिताजी का उधार वापस कर सकता है। इस सूत्र में तथागत बताएं, माँ पिताजी दोनों पांच कारण से अपना बच्चे लोगों को अनुकंपा करना चाहिए, सेवा करना चाहिए। वो असली माँ पिताजी अभी पहचान सकता है। पापा निवारण थी पहला कारण क्या है? पाप में लगाता नहीं है। कल्याण निवेशंती, अच्छा पुण्य का काम पे लगाते हैं। सिप्पन सिक्खा पेंती, शिल्प सिखाता है। आजकल मम्मी पापा लोगों के पास सिर्फ शिल्प सिखाने का चीज है। बच्चे लोग पढ़ाई किया तो बस सब कुछ है और कोई ज़रूरत नहीं है। बच्चे लोग पढ़ना चाहे उससे ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं, ऐसा सोचता है। लेकिन भगवान Buddha ने बताया बच्चे लोगों को पढ़ाना पांच में से एक कारण है। पहला कारण क्या है?
पहला कारण है अपने बच्चे लोगों को पाप से मुक्त कराना चाहिए, कोई भी पाप में नहीं लगाना चाहिए। दूसरा कारण है बच्चे लोगों को पुण्य करने के लिए सिखाना चाहिए। कौन मम्मी पापा लोग ऐसा बच्चा लोग को सिखाता है? सारे मम्मी पापा लोग कहते हैं बच्चे लोग को पढ़ो पढ़ो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करने पर सब कुछ मिल जाएगा। सिर्फ यही बहुत सारे माँ पिताजी लोग बच्चे लोग को सिखाते हैं। ये तीसरा कारण, शिल्प सिखाना चाहिए। चौथा कारण है पतिरूपेण दारेण संयोजयन्ति। बच्चा का उम्र आने के बाद, बच्चा बच्ची का उम्र आने के बाद उसी प्रकार अच्छा परिवार से शादी करवाना चाहिए। पंचमा है समय दायाजंग, समय आने के बाद बच्चे लोगों को बराबर अपना दहेज को बांटना चाहिए, अलग अलग नहीं। बच्चे लोगों को अपना धन संपत्ति बांट के देना चाहिए। ये पंचमा कारण है। ऐसे ही तो पूर्व दिशा में माँ पिताजी हैं। माँ पिताजी को बच्चे लोगों से पांच प्रकार से सेवा होना चाहिए और बच्चे लोगों को माँ पिताजी से पांच प्रकार की सेवा होना चाहिए। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया दक्षिण दिशा के बारे में। दक्षिण दिशा में कौन है? गुरु लोग हैं। गुरु लोग, गुरु लोगों को शिष्य लोग पांच प्रकार से सेवा करना चाहिए, पांच प्रकार से उपस्थान करना चाहिए। क्या है? पहला है उपट्ठानेन, आना देख करके अपना गुरु लोगों को तुरंत आसन से उठना चाहिए। इसके बाद गुरु लोगों को से, सेवा उपस्थान करना चाहिए, सेवा करना चाहिए गुरु लोगों को, वो पहला कारण। दूसरा है सुसुसाय, गुरु लोगों का बातों पे ध्यान देना चाहिए, अच्छा से सुनना चाहिए। पारिचर्याय तीसरा, गुरु लोगों को, गुरु लोगों का जो कुछ कार्य है वो सही टाइम पे करना चाहिए। जो कुछ कार्य करना है वो सब कुछ समय पर करना चाहिए। गुरु लोगों को पानी देना है तो, आसन बना के देना है तो, गुरु लोगों का रूम साफ करके देना है तो, जो कुछ करना है तो सही ढंग से करना चाहिए। चौथा है सक्कच्चम सिप्प पटिगहेन, गुरु लोग जो कुछ शिल्प शास्त्र सिखाते हैं, ज्ञान सिखाते हैं, वो सब अच्छी तरह सीखना चाहिए। ये पांच कारण से गुरु लोगों को सेवा करना चाहिए। पहला क्या है? गुरु लोग आना देख करके कुर्सी से उठकर, आसन से उठकर इज्जत करना चाहिए। दूसरा, गुरु लोगों को सेवा करना चाहिए। तीसरा, गुरु लोगों पे ध्यान देना चाहिए। चौथा, गुरु लोगों को जो कुछ काम होना चाहिए, जैसे कि पानी रखना इत्यादि, वो सब करना चाहिए। चौथा है, चौथा है, पंचमा है, गुरु लोग जो कुछ सिखाते हैं वो सब कुछ मन लगा के सीखना चाहिए। तथा अपना शिष्य लोगों को, लोगों पर दया करने वाले गुरु लोग भी पांच कारण से शिष्य लोगों को सेवा करना चाहिए। सुविनीतम विनंती, पहला है अपना शिष्य को अच्छी तरह सुधारना चाहिए। शिष्य के पास क्या कमजोरी है, क्या गलती है, सब देख करके अपना शिष्य को अच्छी तरह सुधारना चाहिए। प्यार से या तो फिर दंड, दंड, दंड दे के भी कर सकता है। दूसरा कारण है अपना शिष्य को अच्छी तरह पढ़ाना चाहिए। जो कुछ शिल्प शास्त्र जानते हैं, ज्ञान जानते हैं, सार, सारे ज्ञान को अच्छा से सिखाना चाहिए। बिना नुका के सारे तरीका अपना शिष्य को सिखाना चाहिए। तीसरा कारण है पढ़ाने का काम अच्छी ढंग से करता है। अगर एक घंटा पढ़ाने तो एक घंटा है या एक घंटा से थोड़ा ज़्यादा भी पढ़ाते हैं, अच्छी तरह से पढ़ाता है। चौथा कारण है गुरु क्या करना चाहे अपना शिष्य को, अपने बड़े बड़े लोग हैं उन लोगों को मिलाना चाहिए। ये है मेरा गुरु, ये है, ये मेरा शिष्य है, ये मेरा, आ, बहुत अच्छा शिष्य है, ऐसा करके बड़े बड़े लोगों के साथ मुलाकात करवाना चाहिए। तथा अंतिम गुण है शिष्य को सुरक्षा करना चाहिए। चाहे वो शिष्य कोई गलती काम पे नहीं जाए, उसी प्रकार अपना शिष्य को सुरक्षा करना चाहिए। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया पश्चिम दिशा दिशा में बाल बच्चे परिवार है। भगवान Buddha ने बताया बच्चों का संबंध और स्वामी पति का, स्वामी और पत्नी का संबंध, ये सब पांच प्रकार से होना चाहिए। क्या है? पांच प्रकार से पति पत्नी को सेवा करना चाहिए। पहला कारण है सम्माननाय।
पति अपना पत्नी को इज्जत से, गौरव से हमेशा बात करना चाहिए पत्नी पे। दूसरा कारण है अपना पत्नी को कभी भी अपमान नहीं करता है। पहला कारण क्या था? अपना पत्नी को इज्जत करता है। दूसरा कारण कभी भी अपमान नहीं करता है। हाँ, कभी भी तूता अरे ऐसे शब्द से निमंत्रण नहीं करता है, आमंत्रण नहीं करता है। मेरा बच्चे की माँ, छोटू का माँ, ऐसे करके अपना पत्नी को निमं-, निमंत्रण करता है। कभी कभी कोई कोई पापा लोग बच्चा लोग से माँ को मजाक उड़ाता है, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। कभी भी माँ का बेइज्जती नहीं करना चाहिए, अपना पत्नी का बेइज्जती नहीं करना चाहिए। भगवान Buddha के शिष्य लोग कभी भी सा-, शादी करेगा तो अपना पत्नी को बेइज्जत नहीं करते हैं, इज्जत करते हैं। उसी प्रकार बातचीत करने से अच्छा मित्रता से लोग रहता है। पहले लोग खाना खाने के पहले पूछते हैं, बेटा तुम्हारा माँ खाना खा लिया है? नहीं है तो बुला के इज्जत से मिल के लोग खाते हैं, हमेशा याद रखता है। तीसरा कारण है अनतिचर्या है, अपना पत्नी से आगे नहीं सोचता है। इसका मतलब अपना पत्नी साथ ही रहता है, दूसरा स्त्री लोगों के साथ गलत काम व्यभिचार करने के लिए नहीं जाता है, सिर्फ अपना पत्नी से खुशी होता है। इसके बाद चौथा कारण है ईश्वरीय वत्सज्ञेन, घर का मालिक अपना पत्नी को बनाता है, सारे काम देखभाल करके करने के लिए पत्नी को देता है। वर्तमान में ऐसा नहीं, सब कुछ पति के पास सारे पावर लेता है। ऐसे होने के बाद पूरा, पूरा घर का शांत खत्म हो जाता है, विश्वास भंग होता है। भगवान Buddha ने बताया ऐसा नहीं, पत्नी को ही घर का सब कुछ देना चाहिए, यानी कि घर का मालिक पत्नी को बनाना चाहिए। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया अलंकारन अलंकारानुपादेन अलंकारानुपदानेन, जो अपना पत्नी को जो कुछ चाहिए, सोना चांदी कपड़ा इत्यादि वो देना चाहिए। कोई के लोग कंजूस से रहता है, खुद पेट खाओ पी के रहता है, पत्नी को कुछ नहीं देता है, ऐसा नहीं। पत्नी को जो चाहिए पहनने के लिए आभूषण वगैरह देना चाहिए, वो पंचमा कारण है।
इसके बाद भगवान Buddha बताए, पत्नी अपना पति को कैसे सेवा करना चाहिए, पत्नी का काम क्या है। पत्नी का भी पांच प्रकार के काम है। सुसंविहित काम मानता च होती। पत्नी क्या करना चाहिए, घर का सारे काम अच्छा से करता है, सुंदर से करता है। सुसंहित परिजनाच, अपना पति का परिवार के लोगों को भी सत्कार सम्मान करता है। सास को, ससुर को अपना माँ जैसा समझ के सेवा उपस्थान करती है। पहला क्या बताया, घर का सारे काम देखभाल के अच्छा से करता है, घर शुद्ध रखता है, देवलोक जैसा। दूसरा, अपना पति का परिवार में जो लोग हैं, परिवार के सबको वो सेवा सत्कार सम्मान करती है। दूसरा, अनतिचारिणी च, पत्नी कभी भी अपना पति को छोड़ के दूसरा पति के पास नहीं जाता है गलत काम करने के लिए, हमेशा अपना पति साथ ही रहती है। संभतंग अनुरक्षति। इसके बाद कारण है, पति जो कुछ ला के देता है वो सुरक्षा करती है। एक रुपया दो रुपया ला के दिया तब भी सुरक्षा करती है। जो कुछ पैसा ला के देती है एक रुपया भी बर्बाद नहीं करती है, बहुत सुरक्षा करती है, लेकिन कंजूस नहीं। सुरक्षा और कंजूस दो हैं, एक चीज नहीं है। इसके बाद पंचमा कारण है, दक्षाच होती अनलसा सब किच्चेसु। सारे काम बिना आलसी होके करती है, कोई आलसी नहीं है, हमेशा सोती नहीं है, तेज है। ऐसा पत्नी घर पे मिल गया तो कितना कल्याण होगा। आलसी नहीं है, हर एक काम करती है, बर्तन धोती हैं, किचन का काम करती हैं, घर का काम करती हैं, हमेशा करती रहती, कोई आलसी नहीं है, कभी चिल्लाता नहीं है। लेकिन हमेशा क्या करता है दूसरा पत्नी लोग, हमेशा टीवी पे बैठते हैं, फिल्म देखते रहती है, सीरियल देखते रहती है। ये ऐसा नहीं है, टीवी देखेगा तो आधा घंटा, उससे ज़्यादा नहीं। अपना काम पे ध्यान देती है, घर का काम पे ध्यान देती है।
बच्चा लोग स्कूल जाता है कि नहीं, बच्चा लोग का कपड़ा गंदा है कि नहीं, पति तकलीफ हुआ कि नहीं, पति खुशी से रहता है कि नहीं, पति का परेशान क्या है, सब कुछ, सब कुछ देखभाल करती है, आलसी नहीं है। ये कारण पत्नी के पास होना चाहिए। ऐसा है तो पांच कारण से पति पत्नी को सेवा करना चाहिए, पांच कारण से पत्नी भी सेवा करना चाहिए अपना परिवार को। इसके बाद भगवान Buddha उत्तर दिशा के बारे में बताया। उत्तर दिशा में कौन है? उत्तर दिशा में है दोस्त लोग। भगवान Buddha ने बताया दोस्त लोगों के साथ काम करने से हमेशा इसी प्रकार करना चाहिए। कैसे हैं? प्रिय वचन से बात करना चाहिए। दोस्त लोगों के साथ हमेशा बात करने से प्रिय वचन से, प्रिय वचन मतलब दिल दुखता नहीं है, मन लग जाता है, वैसा बात करता है। भगवान Buddha ने बताया आ, प्रिय वचन से अपना मित्र को सेवा करना चाहिए। इसके बाद आगे बढ़ने, बढ़ने वाले चीज से ही मदद करना चाहिए। अपना दोस्त लोगों को आगे बढ़ने के लिए क्या चाहिए वही संपादन करना चाहिए तथा बराबर समान प्रकार से अपना दोस्त लोगों को मदद करना चाहिए। एक दोस्त ऊंच जैसा और एक दोस्त नीच जैसा कभी नहीं मानना चाहिए। इसमें बताया अविसंवादी। अविसंवादी मतलब झगड़ा लड़ाई नहीं होता है। कभी-कभी दोस्त लोग मिलजुल के क्या करता है, झगड़ा लड़ाई करते रहता है, हमेशा वाद विवाद करता है और ऐसा गाली देते रहता है। भगवान Buddha के शिष्य लोग ऐसा नहीं। भगवान Buddha के शिष्य लोग मिल के बात करेंगे तो हमेशा खुशी मन से बात करते हैं, मिलजुल के बात करते हैं, प्रेम भाव से बात करते हैं। इसके बाद उसी प्रकार मित्र लोगों को पांच प्रकार से ये मित्र सहायता करना चाहिए। क्या है? उसी मित्र को प्रमाद हो गया तो मित्र को सुरक्षा करता है, सामान वगैरह ला के देता है, डर गया तो आरक्षा करता है, कष्ट आ गया तो छोड़ता नहीं है। इसी प्रकार हम आपको पहले बताए थे मित्र का कारण, उसी प्रकार मित्र लोगों के साथ संगत हो जाता है। इसके बाद भगवान Buddha बताए नीचे दिशा के बारे में। नीचे दिशा में कौन है? सेवक है।
इसके बाद भगवान Buddha ने बताए नीच दिशा के रहने वाले सेवक के बारे में, नौकर लोगों के बारे में। नौकर लोगों के बारे में पांच प्रकार से नौकर लोगों को स्वामी मालिक लोग, सेठ लोग सहायता करना चाहिए। पहला है उस सेवक को जिस काम कर सकता है उसी काम देना चाहिए, उससे भारी काम नहीं देना चाहिए। जो काम कर सकता है उसी काम देना चाहिए। इसके बाद सैलरी अच्छा ढंग से देना चाहिए। खान पान, कपड़ा, वस्त्र इत्यादि जो कुछ चाहता है वो देना चाहिए। पैसा भी जितना देना है उतना देना चाहिए। इसके बाद तीसरा है, सेवक लोग अपना नौकर लोग बीमार पड़ गया तो उन लोगों को सेवा करना चाहिए, अच्छा से सेवा करना चाहिए। इसके बाद चौथा है, भगवान Buddha ने बताया अगर घर में अच्छा अच्छा खाना बनाएंगे तो घर के लोगों को खाने के लिए वही अच्छा खाना नौकर लोगों को भी देना चाहिए। देखिए इसी प्रकार अगर करेंगे तो नौकर लोग आप लोगों को सबको इज्जत करेंगे ना, सभी लोग को इज्जत करेंगे। लेकिन लोग क्या करता है, अच्छा अच्छा खाना खुद खा के नौकर लोगों को खराब खाना देते हैं। इसके बाद समय के अनुसार काम से छोड़ना चाहिए। रविवार के दिन छुट्टी है तो रविवार के दिन काम में नहीं लगाना चाहिए। शाम में चार बजे छुट्टी है तो चार बजे के बाद काम में नहीं लगाना चाहिए। समय के अनुसार सेवक लोगों को काम से छोड़ना चाहिए। ये पांच कारण से सेवक लोगों को मालिक लोग सत्कार करना चाहिए। इसके बाद सेवक लोग भी ये पांच कारण से मालिक लोगों को सत्कार करना चाहिए। पहला है, सबसे पहले उठना चाहिए। सुबह सुबह मालिक उठने के पहले उठना चाहिए। उठ उठकर समय पर काम पे जाना चाहिए। इसका मतलब अपना काम सही ढंग से करना चाहिए। दिन्ना दाइनोच, जो दिया है वही लेना चाहिए, जो नहीं दिया है वही नहीं लेना चाहिए। देखिए भगवान Buddha के शिष्य लोग ऐसे ही करते हैं। उन लोग को आर्य श्रावक कहते। वे लोग अगर भगवान Buddha प्रति श्रद्धा है तो, भगवान Buddha की वाणी विश्वास है तो कभी चोरी नहीं करते हैं। जो दिया है वो लेता है, जो नहीं दिया है वो छोड़ देता है।
इसका मतलब समय से पहले काम पे नहीं जाता, समय के बाद काम पे नहीं जाता। आठ बजे है तो आठ बजे जाता है, दस बजे जा कर के सिग्नेचर नहीं करता है, हम आठ बजे आए हैं। चार बजे घर आकर के मैं बोलता नहीं हम छः बजे घर आया है। ऐसे चोरी का काम करता नहीं है। अपना आ, मालिक का सामान, कंपनी का सामान कुछ भी चोरी नहीं करता है। अंतिम गुण पंचमा है, अपना कंपनी का गुण बोलता है, मालिक का गुण बोलता है, हमेशा गुण बोलते रहता है मालिक का और कंपनी का, संस्था का। ये नौकर लोगों का, नौकर लोग अपना मालिक को करने वाले पांच प्रकार की कर्तव्य। इसके बाद भगवान Buddha बताए, गृहपति पुत्र, ऊपर दिशा में भी ध्यान देना चाहिए। ऊपर दिशा में संत लोग रहते हैं, महासंघ श्रमण लोग रहते हैं। उन लोग, उन लोगों को इसी प्रकार सत्कार सम्मान करना चाहिए। कैसे? मेत्तेन काय कम्मेन, मैत्री काय कर्म से, मेत्तेन वची कम्मेन, मैत्री वची कर्म से, मेत्तेन मनोकम्मेन, मैत्री मनोकर्म से श्रमण ब्राह्मण संत लोगों को इज्जत करना चाहिए। वो कैसे? हमेशा मैत्री वाणी बोलना चाहिए, उन लोगों के प्रति मैत्री करना चाहिए मन से, तथा शरीर से भी मैत्री आचरण करना चाहिए संत लोगों के प्रति। आमिषानुपदानेन, संत लोगों को शिव पस चार प्रकार से दान देना चाहिए। वस्त्र, चीवर, इसके बाद भोजन, रहने का कुटिया, दवा, ये इत्यादि चीज संत लोगों को देना चाहिए। अगर कोई कमी हो गया तो उन लोगों को सेवा करना चाहिए। इसके बाद भगवान Buddha ने बताया, हमेशा अपना घर का दरवाजा संत लोगों के लिए खुला रखना चाहिए। वर्तमान में ऐसा नहीं होता है। अगर कोई संत कोई गलती करेगा तो तुरंत सभी संत को गाली देता है, सभी लोगों को डांटता है, अरे सारे लोग ऐसे ही हैं, ध्यान ध्यान नाम से रहता है, ब्रह्मचारी नाम से रहता है, लेकिन वो लोग टेढ़े हैं, ऐसे करके डांटते हैं। कभी ऐसे नहीं बोलना चाहिए। संत लोगों के लिए हमेशा अपना घर का दरवाजा खोल के रखना चाहिए।
इसके बाद भगवान Buddha ने बताया पांच प्रकार से संत लोग भी, भंते लोग भी, आर्य महासंघ भी अपना भक्त लोगों को पांच प्रकार से सेवा करना चाहिए। पहला है पापा निवारणती, अपने श्रद्धावान लोगों को पाप से बचाना चाहिए। हमेशा ज्ञान की बात बोल करके पाप से बचाना चाहिए। कल्याणे निवेशंती, सही कल्याण की मार्ग पर चलाना चाहिए अपने भक्त लोगों को, पुण्य की रास्ते पे चलाना चाहिए। कल्याणेन मानसा अनुकंपन्ति, तथा कल्याण मन से, दया मन से उन लोगों को दया करता है, उन लोगों को अपना मन को पवित्र करने के लिए मदद करता है। तीस, चौथा है, इसके बाद है असुतम सावेंती, जो नहीं सुना है वो सारे ज्ञान की बातें सुनाता है। जो नहीं सुना है वो ज्ञान की बातें सुनाता है। सुतम परियोदपेंती, जो सुना है वो बातें साफ कर देता है। इस वक्त पंचमा है साग्गस मग्गं आचिक्खंती, स्वर्ग के लिए मार्ग बताता है या तो फिर निर्वाण के लिए मार्ग बताता है। ये पांच प्रकार से संत लोग अपना भक्त लोगों को सेवा सत्कार सम्मान करना चाहिए। पहला क्या है? पाप से बचाना चाहिए। इसके बाद कल्याण की मार्ग बताना चाहिए, दया मन से। जो नहीं सुनाना है वो सुनाना चाहिए, जो सुना है उसको और पवित्र करना चाहिए, फ्रेश करना चाहिए और स्वर्ग का मार्ग बताना चाहिए। इसी प्रकार भक्त लोगों को सत्कार करना चाहिए। ये है Sigalowada Sutta, आप अभी सुने हैं। तो ये सुंदर सूत्र उपदेश सिंगाल गृहपति पुत्र को बताने के बाद गृहपति पुत्र बहुत खुशी हो गया, भगवान Buddha की शरण में आया। तथागत, आपने बहुत खूबसूरत सुंदर उपदेश दिया है, मैं आपकी शरण में जाता हूँ, आर्य धर्म की शरण में जाता हूँ, आर्य महासंघ की शरण में जाता हूँ। इसलिए आप लोग भी भगवान Buddha की ये सुंदर मार्ग अपनाकर अपना जीवन सुधारिए, अपना जीवन गृहस्थ जीवन सुंदर बनाइए। इसी सूत्र के अनुसार ही जीने के लिए आप सभी लोग कोशिश करिए। नमो बुद्धाय।